हेलो बच्चा लोग, तो यार कैसे हो आप सब लोग। आज मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अनअकैडमी के अपने चैनल पे, जो कि अनअकैडमी इलेवेंथ और ट्वेल्थ, और मैं आपका पायलट COMPUTER SCIENCE के इस विमान को उड़ाने के लिए एकदम तैयार हूं। तो क्या आप लोग तैयार हो? जल्दी से हाय हेलो लिखो यार, फटाफट शुरू करते हैं आज का सेशन। चलिए, hi Shweta, hi Golu, hi Ashi, hi everyone. चलिए चलिए जल्दी से हाय हेलो लिखो, फ्रेंड्स को शेयर कर दो, सेशन को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो अपने चैनल को। Hi Sakshi, hi Dhruv, hi Shivesh, hi Golu, hi Dishant, hi Ashi. बड़ा अच्छा लगता है यार तुम लोग एकदम रोज you know time से आ जाते हो। ध्रुव यार पाइथन अपन चालू करेंगे बेटा एक दो हफ्ते के अंदर, ठीक है। Hi Ashi, good morning, very good morning Sakshi, Golu. यार तुम लोगों से एक शिकायत है मेरे को यार, कल मैंने तुम्हारे को इतना रिक्वेस्ट किया था कि डिस्क्रिप्शन में मेरा जो, अ, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म का जो प्रोफाइल है उस पर जाकर के यार फॉलो तो कर लो, एक भी बंदे ने नहीं किया। साक्षी, ध्रुव, गोलू, आशी, यार सब लोग जाकर के एक बार जो है, अ, डिस्क्रिप्शन में है ना मेरे अनअकैडमी का लिंक है, उसमें जाकर के यार मुझे फॉलो ज़रूर कर लो, ठीक है, ताकि यार मैं अपने इनपुट्स जो हैं और अच्छे तरीके से आप लोगों को डिलीवर कर सकूँ, ठीक है। तो यार मेरी भी तो कुछ आशाएं होती है, एक्सपेक्टेशंस होती है, राइट। और एक्सपेक्टेशंस कभी किसी से रखनी नहीं चाहिए, बट मैंने आप लोगों से एक्सपेक्टेशंस रखी है सिर्फ एक छोटी सी चीज़ की, बाकी तो सब मैं आपको उड़ाई चलूँगा COMPUTER SCIENCE के विमान को, ठीक है। आशी थैंक यू यार, Golu thank you, Dhruv please यार कर देना, साक्षी प्लीज़ कर देना। चलिए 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 शुरू करते हैं। तो आज का सुविचार है भाई साहब कि logic will take you from A to B but imagination will take you everywhere. कहने का मतलब क्या है, लॉजिक से जो है आप एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हो, आपका एक चीज़ पूरा हो सकता है, वो कंसेप्ट पूरा हो सकता है, लेकिन अगर आपको ब्रह्मांड की सैर करनी है तो आपको इमेजिनेशन जो है वो करनी ही पड़ेगी अपनी बूस्ट अप। तो ख्याली पुलाव जो है वो बनाना शुरू कर दो अपने दिमाग में और इमेजिनेशन जो है वो तंदुरुस्त कर लो। दिमाग के जो भी द्वार है ना इमेजिनेशन के, सब खोल लो, ठीक है। क्योंकि बच्चा लोग इमेजिन नहीं करोगे ना तब तक कुछ हो नहीं सकता जिंदगी में। आप इमेजिन करते हो कि यार मैं इस एक्टर के साथ जाकर के कभी बात करूं, इससे मिलूं, है ना, तो कुछ ऐसा भी इमेजिन करो कि यार मैं जो है एनडीए में जाऊं, यू नो मर्चेंट नेवी में जाऊं, इंजीनियर बनूं, देश की सेवा करूं। तो ऐसा इमेजिन करना स्टार्ट कर दो और अपने इमेजिनेशन जो है उसको प्रिंट करके अपने दीवार पे लगा लो जहां पर भी आप पढ़ाई करते हो, और रोज रात को सोने से पहले उसको देखो कि आपने उस इमेजिनेशन को, उस ड्रीम को पूरा करने के लिए जिंदगी में आज के दिन क्या किया है, आपने कितने इनपुट्स लगाए हैं अपने ड्रीम को पूरा करने के लिए। तो बात हो गई सुविचार की कि लॉजिक आपको ए से बी ले जा सकता है, लेकिन आपको दिमाग के द्वार खोलने पड़ेंगे और ख्याली पुलाव जो है वो बनाना शुरू करना पड़ेगा दिमाग के अंदर, ताकि आप अपने सारे ड्रीम्स को पूरा कर सको। इमेजिन नहीं करोगे तो जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता। बात आ गई समझ में? सर मेरे को एक डाउट था। आशी, हाँ जी बोलिए। साक्षी बोल रही हैं कि इंजीनियर बनेंगे, बहुत अच्छी बात है बच्चा।
Good morning shout out, good morning everyone. ठीक है, शुरू करें। तो बच्चा आप लोगों को पता ही है कि अगर सब्सक्रिप्शन लेना है तो जरूरी है कोड डालना। अगर डिस्काउंट चाहिए तो कोड आपको पता है, मेरा सरनेम और उसको अपेंड कर दो 10 के साथ, यानी कि भारद्वाज 10। ठीक है, भारद्वाज 10 जैसे ही डालोगे आपको कितना परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, 10%। बच्चा लोग अपने बारे में बताना चाहूंगा, आप सभी को अब तक तो पता चल ही गया होगा कि मेरा नाम है Shubham Bhardwaj और मैं COMPUTER SCIENCE एजुकेटर हूँ। मैं इंजीनियरिंग कर चुका हूँ COMPUTER SCIENCE से, 4 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है पढ़ाने का और बच्चों को गाइड करते आया हूँ निस्वार्थ भाव से। कोई पैसा नहीं ले रहा हूँ आपसे मैं, क्योंकि मैं एक भूखा शेर हूँ जिसको एजुकेशन हर बच्चे तक पहुँचानी है जो रिसोर्सेज नहीं ले सकते हैं। ठीक है, बात आ गई समझ में। तो ये है यार अपना लिंक, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के आज सबको फॉलो करना है। ठीक है, ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं आप लोगों से छोटी सी बात आ गई समझ में। तो ये मुस्कुराता हुआ फेस आप सभी के लिए शुरू करने जा रहा है। तो यार अगर आप लोगों को नोटिफिकेशन चाहिए रोज की हम अपन क्या पढ़ने वाले हैं, क्या सेशन होने वाला है, तो टेलीग्राम चैनल को जाकर के ज्वाइन कर लो, प्ले स्टोर पे जाकर के टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो और ये लिंक जो है अपने ब्राउजर में डाल दो, या फिर सर्च कर लो यार हमारे चैनल का नाम और जुड़ जाओ हमारे साथ इस महायुद्ध में। ठीक है, अगर आपको डाउट पूछना है तो यार आप कभी भी कोई सा भी डाउट पूछ सकते हो, अनलिमिटेड डाउट्स पूछ सकते हो, कोई टाइम का रेस्ट्रिक्शन नहीं है हमारे प्लेटफॉर्म पे। और जो आपको हम डाउट क्लियर करेंगे वो सोल्यूशन जो देंगे हम इंग्लिश और हिंदी दोनों में और एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आपको डाउट देंगे। फिर से मैं कह रहा हूँ, कोई भी होमवर्क में परेशानी आ रही है जाकर के लिखो, हम डाउट क्लियर करेंगे। ठीक है, दिशांत हाय बच्चा, ये Biology का स्टूडेंट भी अपने क्लास में आ रहा है तो मतलब कि अपना पढ़ाई अच्छी चल रही है। दिशांत, उमाशंकर हाय बच्चा। चलिए, अगर आप लोगों को डाउट पूछना है तो अपना जो प्रोफाइल है उस पर जाना और आस्क का डाउट पे क्लिक करना, वहां पर जाकर के फोटो जो है अपने क्वेश्चन की वो डाल देना, हाईलाइट कर देना कि कौन सा क्वेश्चन आप लोगों को पूछना है और वो कौन सी कैटेगरी में आता है क्वेश्चन, और बैठ जाओ आराम से, सो जाओ, नींद ले लो, मम्मी पापा से बात करो और आपको सोल्यूशन तैयार मिलेगा पका पकाया। ठीक है, तो बात आ गई डाउट सेशन की। भाई साहब अनअकैडमी इमर्ज जो है ना, एक बहुत ही शानदार चीज़ लॉन्च करी है हमारे एजुकेटर्स ने, हमारी टीम ने, जो कि 27 जून तक ही अवेलेबल है। इसमें आपको एक बहुत ही शानदार ऑफर देखने को मिल जाता है प्लस और आइकॉनिक दोनों के लिए। तो ये पहली बार जो है हमारे हिस्ट्री में हो रहा है अनअकैडमी की, जो कि है सिबलिंग ऑफर, यानी कि जो भी आपका भाई बंधु है अगर उसने पहले से ही अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले रखा है और आप भी उसको लेना चाहते हैं तो आप सिबलिंग ऑफर लगा दें और अपना जो कोड है वो लगा दें। ठीक है, कोड है अपना भारद्वाज 10, 100 बार बता चुका हूँ, दिमाग में बैठ चुका हूँ, अच्छी नींदों में भी कोई पूछे तो भारद्वाज 10 लगाना है, ये बता देना। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी इमर्ज का लिंक है। अगर आप एक साल या डेढ़ साल का लेते हो तो 2 महीने का आपको सब्सक्रिप्शन फ्री मिल जाता है सीबीएसई का और क्रिएटिव कॉर्नर का। वहीं अगर आप बड़ा सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो 4-4 महीने का आपको फ्री में जो है डिस्काउंट मिल जाता है। तो बच्चा लोग क्यों यार इतना वेट कर रहे हो, जल्दी से आकर के जो है इनको ग्रैब करो। दस परसेंट का डिस्काउंट आपको पता ही है कैसे मिलेगा, सर का कोड लगाना है। अगर आपके पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ऑलरेडी है किसी भाई बंधु के पास, तो यार आप एक साल के ऊपर देख सकते हो कि दस परसेंट की तो छूट मिल ही रही है, वहाँ पे आपको दो महीने फ्री में मिल रहे हैं दोनों ही सब्सक्रिप्शन में, ठीक है। तो आप लोग चूज कर सकते हो कि कौन सा आपको जो है सब्सक्रिप्शन लेना है। तो मैं कहूँगा कि एक डेढ़ साल का तो लेकर के देखो, let's give it a try. कोई भी रिलेशनशिप अपन रखते हैं तो कम से कम एक साल तक तो चलाते हैं, समझते हैं दूसरे को, राइट। तो वैसे ही अपन को एक डेढ़ साल की रिलेशनशिप अनअकैडमी के साथ रखनी है, तो उसके लिए ज़रूरी है सब्सक्रिप्शन लेना और ज़रूरी है डिस्काउंट। तो डिस्काउंट आपको हम दे ही रहे हैं। बात आ जाती है यार Unacademy Combat की। भाई साहब कल मैंने इसको जो है पूरा एकदम देखा है, इसके पेज पे जाकर के डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका, वहां पर जाकर के फ्री एनरोल करो और एनरोल करते टाइम जो है आपको लगा देना है कोड मेरा वाला, ताकि थोड़ा सा बेनिफिट तो मैं भी लूँ यार, राइट। आप सबको बेनिफिट इतना दे रहा हूँ तो थोड़ा सा तो मेरा ही बनता है, राइट। तो टेस्ट डेट है आपकी सत्ताईस जून, तो आप लोग हैं ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चे, तो एक बजे जो है आपका एग्जाम होने वाला है और एक करोड़ तक की स्कॉलरशिप आप लोगों को मिल सकती है। तो मैंने देखा था कल यार रैंक वन टू को जो है हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी, फ्री में सब्सक्रिप्शन मिलेगा। तो यार फ्री में जो है ट्राई करने में क्या जाता है। और बहुत सारे जो रैंक जो डिसाइड होंगे इस एग्जाम के बेसिस पे, जो कि छठी से बारहवीं क्लास के बच्चों के लिए है, तो आपको ढेर सारी स्कॉलरशिप पाने का ये इकलौता मौका है और ऐसी घड़ी लेने का भी एक इकलौता मौका है जहां पर आपको पैसे भी मिल सकते हैं। तो टेस्ट आपका मिलेगा बच्चा लोग इंग्लिश और हिंदी में, तो तैयार हो जाओ। फ्री टेस्ट है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के जो है एनरोल कर दो, ठीक है। चलिए चलिए, बढ़िया बढ़िया, लगे हुए हो सब लोग चैट पे। विकास, हाँ टेंथ के लिए भी है बच्चा, देख टेंथ के लिए जो है आपका नाइन्थ और टेंथ के लिए ग्यारह बजे है, ठीक है विकास। आशी बोल रही है कि बाइनरी कोड के बारे में, हाँ जो अगला सेशन आएगा ना अपना एक दो दिन के बाद, वो बाइनरी पे ही होने वाला, तो कोई घबराने की बात नहीं है। बात आती है सब्सक्रिप्शन की, तो यार आपको घर बैठे बैठे यहाँ पर लाइव एक्सेस मिल जाता है, दुनिया के टॉप एजुकेटर्स आपको देखने को मिल जाते हैं सब्सक्रिप्शन के अंदर। और जो आपको हम पैटर्न पूरा प्रोवाइड करेंगे, नोट्स प्रोवाइड करेंगे, मेंटरशिप प्रोवाइड करेंगे, प्रैक्टिस टेस्ट आप दे सकते हो, लाइव टेस्ट सीरीज और बैच कोर्सेज, ये सब आप लोगों को एक पूरा पैकेज देखने को मिल जाता है। जब मैं अपने पढ़ाई करता था ना इलेवन ट्वेल्थ में, तो यार मेरे को कहीं पर भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं मिला जहाँ पर ये सारी चीज़ें मिल जाएं। तो आप लोगों को ये सब चीज़ें मिल रही हैं, तो यार इसका यूटिलाइज करो बच्चा। आइकॉनिक की बात करता हूँ तो पर्सनल मेंटोर भी आपको देखने को मिल जाता है। तो पर्सनल मेंटोर जो है भैया बहुत ज़रूरी है आज के ज़माने में। लाइव डाउट सेशन जो है आपको क्विकली जो डाउट अगर क्लियर करने हैं तो लाइव डाउट सेशन आप पक्का से ज्वाइन करें। वीकली रिपोर्ट्स और पेरेंट करंट बहुत ही अच्छी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है, जहाँ पर एजुकेटर जो है वो आपके पेरेंट से डायरेक्ट बात करेगा और आपको बताएगा कि आपको कहाँ पर काम करने की ज़रूरत है, किस क्षेत्र में, किस फील्ड में, किस कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की ज़रूरत है। स्टडी प्लानर से अपन जो है टाइमली अपना जो कोर्स है वो कंप्लीट कर पाएंगे और जो क्विजेज वगैरह हैं वो तो अपन को मिलेंगे ही। तो क्विज जो है यार, कुछ फ्री क्विज मैं सोच रहा हूँ कि यूट्यूब पे भी कराऊं ताकि आप लोगों को समझ में और एक इंटरेक्टिव सेशन जो है अपन कर सकें। तो कितने लोग चाहते हैं कि यार क्विज जो है जल्दी से जल्दी आए वीकेंड पे?
हाँ या ना कर दो फटाफट फटाफट। कितने लोग चाहते हो कि क्विज आ जाए अपने वीकेंड के ऊपर? चलो विकास जी चाहते हैं कि भैया जल्दी से जल्दी हो क्विज, साक्षी भी चाहती है, शिवेश भी चाहते हैं। तो यार फॉलो तो कर लो अनअकैडमी पे जा करके मेरे को। चार पांच फॉलोअर हैं, उसमें मेरी एक तो मौसी, एक मम्मी है और एक मैं खुद ही हूँ। तो आप लोग तो बनते हो ना भैया, फॉलो करो फटाफट। सब्सक्रिप्शन के अगर पैकेज की बात कर लेता हूँ, आइकॉनिक जो है आपका चौबीस महीने का, चौबीस महीने का मिल जाता है आपको अड़तालीस हज़ार रुपये का। दस परसेंट डिस्काउंट चाहिए तो कोड लगा देना अपना, ठीक है, दस बार बता दिया है, याद हो जाना चाहिए, ठीक है। मैं ये कहूँगा कि बारह महीने का लेकर के देखो, सस्ता ही अट्ठाईस हज़ार रुपये का है, ढाई हज़ार रुपये से भी कम महीने में आपको पड़ेगा और दस परसेंट डिस्काउंट तो लग ही जाएगा। तो जब आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना हो तो यहाँ से चूज़ करना कि प्लस और आइकॉनिक क्या चाहिए, यहाँ पर उसके फीचर्स होंगे, प्लान चूज करना और रेफरल कोड लगा देना अपना और अप्लाई कर देना, डिस्काउंट पा लेना। तो बच्चा लोग शुरू करें आज की पाठशाला, मस्ती की पाठशाला शुरू करें। चलो एक्साइटेड हो? मैं बहुत एक्साइटेड हूँ भैया। तो यार हम पढ़ रहे हैं computer system एंड ऑर्गेनाइजेशन। कल अपन ने जो है इसको शुरू कर दिया था, इसका शुभारंभ कर दिया था, श्री गणेश कर दिया था। दस नंबर का आपको ये है पूरा टॉपिक देखने को मिल जाता है अपने एग्जाम के अंदर। तो यार अपन ने आधे से ज्यादा तो ऑलमोस्ट कवर कर लिया था। अपन ने कल क्या क्या पढ़ा था? कल अपन ने पढ़ा था, चलो अगली अगली साइड में है ही वो। कल अपन ने जो है बाइनरी कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन शुरू कर दिया था। इसके अंदर अपन ने इंट्रोडक्शन देख लिया था, हार्डवेयर देख लिया था क्या होता है, सॉफ्टवेयर देख लिया था क्या होता है, इनपुट डिवाइसेस भी अपन ने कंप्लीट कर ली है। तो आज बची हुई रेस्ट की चीजें जो हैं, output device, CPU, memory, units of memory, ये आज अपन जो है क्लियर कर देंगे, तो अपना ये जो है सेक्शन एकदम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, शुरू करें। गुड मॉर्निंग इशू, फाइनली आ गए आप। आशी हाय, दिशांत हाय। चलो तो बच्चा कल अपन ने बात करी थी यार मेमोरी यूनिट की। तो मेमोरी क्या होती है बेसिकली, जब हम डेटा को स्टोर करते हैं, इंफॉर्मेशन को स्टोर करते हैं हमारे दिमाग में, तो वो क्या होता है, एक मेमोरी यूनिट है जहां पर अपनी नॉलेज को, अपने ज्ञान को, अपने नोट्स को, अपने चीज़ों को दिमाग में रखते हैं और सेव कर लेते हैं अपनी मेमोरी के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर अपन ने देखा था कि यार रैम एक होती है जो प्राइमरी मेमोरी होती है और एक हार्ड डिस्क जो होती है वो सेकेंडरी मेमोरी होती है। तो ये प्राइमरी मेमोरी हो जाती है आपकी रैम और ये सेकेंडरी मेमोरी हो जाती है आपकी क्या, हार्ड डिस्क। ठीक है, बात आती है डेफिनेशन की, तो it is used to store the program as well as data. तो जितने भी प्रोग्राम्स हम रन करते हैं, जब हम अपना सिस्टम भी स्टार्ट करते हैं तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स होती हैं वो हमारे रैम के अंदर चली जाती है, that is called as programs. And जो डेटा, जो हमारा म्यूजिक फाइल्स वगैरह होती हैं वो हमारे डेटा के अंदर आता है। तो इन दोनों चीज़ों को हम जो स्टोर करते हैं मेमोरी यूनिट के अंदर। ठीक है, बात आ गई समझ में। तो बात आती है कि सेकंड पॉइंट की, फर्स्ट पॉइंट क्लियर है, तो जो सेकंड पॉइंट आता है वो आता है computer memory holds the data and instruction needed to process the raw data and produces output. तो कल अपन ने बात करी थी कि यहाँ पर हमारा जो है इनपुट आता है, इनपुट आपका जाता है किसके अंदर, सीपीयू के अंदर, और हमारे को आउटपुट मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो होता है आपका स्टोरेज भी आ जाता है। अब स्टोरेज क्या होता है बेसिकली, अगर हमने कोई भी इंस्ट्रक्शन इनपुट में दिया, दस, दस इंस्ट्रक्शन हमने इनपुट में दिए, इंस्ट्रक्शंस क्या होता है, कमांड्स होती हैं या फिर कोई भी ऑपरेशंस होते हैं। दस के दस गए सीपीयू के अंदर, एक एक करके उन इंस्ट्रक्शंस को सीपीयू लेता है, प्रोसेस करता है, तो लेकिन हमारे को उन दसों को कहीं पर स्टोर तो करना रहेगा टेम्परेरी, जहां से सीपीयू जो है वो एक्सेस करे, ले और उसका आउटपुट हमारे को दे, ठीक है, प्रोसेस करके। तो वो स्टोरेज का काम क्या करते हैं हम मेमोरी यूनिट के अंदर करते हैं, जो कि टेम्परेरी भी हो सकती है और परमानेंट भी हो सकती है। बात आती है टाइप्स ऑफ मेमोरी की, तो यहाँ पर प्राइमरी मेमोरी मिल जाती है आपको, जो कि मेन मेमोरी कहते हैं, और सेकेंडरी मेमोरी मिल जाती है। तो प्राइमरी मेमोरी होती है आपकी गजनी की तरह, जो कि होती है शॉर्ट टर्म, ठीक है। तो मेमोरी यूनिट जो होती है कंप्यूटर की, वो भी आपके दिमाग की तरह होती है। तो जो प्राइमरी मेमोरी हो गई वो शॉर्ट टर्म मेमोरी हो गई, और जो सेकेंडरी मेमोरी हो गई वो लॉन्ग टर्म मेमोरी हो गई, जिसको आदमी याददाश्त की तरह भूलता नहीं है, और शॉर्ट टर्म वो होती है जो हम जल्दी से भूल जाते हैं। तो क्विकली ये हमने कल पढ़ लिया था, चलो शुरू करते हैं। तो यार आज हम बात करेंगे रैम की। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। रैंडम एक्सेस मेमोरी का मतलब क्या होता है, देखो बच्चा लोग, ये आपकी जो एक चिप होती है, ऐसी एक चिप होती है जो कि आपके लगी रहती है किस पे, मदरबोर्ड पे, ठीक है। अब मदरबोर्ड क्या होता है, मदरबोर्ड एक ऐसा बोर्ड होता है जिसके ऊपर जितनी भी आपकी सारी चिप्स होती हैं वो एम्बेडेड होती हैं। तो वहां पर स्लॉट्स लगे रहते हैं और वहां पर हम जो है चिप्स डाल देते हैं। तो हमारी रैम जो है वो भी एक ऐसी छोटी सी चिप होती है जिसको हम मदरबोर्ड पे एक छोटा सा स्लॉट होता है उस पर लगाते हैं। तो ये डिपेंड करता है इसका साइज, अगर कंप्यूटर की बात करते हैं तो ये बड़ा साइज आता है, और अगर लैपटॉप की बात करते हैं तो ये कॉम्पैक्ट साइज का आपको देखने को मिल जाता है। तो ये आपका लगा रहता है किस पे, मदरबोर्ड के ऊपर, पैरा पॉइंट क्लियर। अब बात आती है कि it allows CPU to store data, programs and program results when you switch on the computer. तो क्या होता है, जैसे ही हम अपना कंप्यूटर स्विच ऑन करते हैं तो हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, अब ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, जो विंडोज हो गई हमारी, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है उसकी कुछ फाइल्स होती हैं, तो वो क्या करता है, रैम के अंदर जो है स्टोर कर देता है और उनको एक्सेस करता है धीरे धीरे। तो जैसे ही हम कंप्यूटर बूट करेंगे तो जितनी भी प्रोग्राम्स फाइल्स होंगी ऑपरेटिंग सिस्टम की वो रैम के अंदर चली जाएंगी, रैम के अंदर जाकर के टेम्पररी स्टोर हो जाएंगी, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। बात आती है कि किस तरीके की मेमोरी है, तो ये रीड एंड राइट मेमोरी है। इसमें हम रीड भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं, राइट, क्योंकि जब हम स्टार्ट कर रहे हैं तो हम जो ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स हैं वो उसमें राइट कर रहे हैं, और फिर जब हमें उसे यूटिलाइज करना है तो हम उसे रीड कर रहे हैं, सिंपल एज दैट, ठीक है। It is volatile in nature. अब वोलेटाइल का मतलब क्या होता है, वोलेटाइल का मतलब होता है it is erasable, erasable when PC switches off. जैसे ही हम अपने कंप्यूटर को ऑफ करेंगे तो ये जो मेमोरी है ये वोलेटाइल होने की वजह से जो है पूरी की पूरी इरेज हो जाती है और खाली हो जाती है। फिर हम जैसे ही कंप्यूटर को रीस्टार्ट करेंगे तो वापस से जो ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल्स हैं वो वापस से रैम के अंदर आ जाएंगी, शट डाउन करेंगे वापस से रैम खाली हो जाएगी, ठीक है। बात आ गई समझ में वोलेटाइल का मतलब। अब ये दो तरीके की मिल जाती है, एक होती है एस रैम और एक होती है डी रैम। तो एस रैम की अगर मैं बात करता हूं तो एस रैम का मतलब होता है static RAM, static random access memory, ठीक है। अगर हम डी रैम की बात करते हैं तो ये हो जाती है आपकी डायनेमिक रैम। तो अगर मैं आप लोगों से ये प्रश्न करूं कि बच्चा ये बताओ कि कौन सी मेमोरी ऐसी है, कौन सा टाइप रैम का ऐसा है जिसमें मेमोरी लॉन्ग टर्म तक स्टोर रहती है, स्टैटिक या डायनेमिक, बताओ। हाय प्रभात। तो स्टैटिक रैम जो है क्या उसमें हम डेटा को लॉन्ग टर्म तक स्टोर कर सकते हैं या डायनेमिक के अंदर कर सकते हैं, बताओ। शिवेश बिल्कुल सही बोल रहा है कि एस रैम जो होता है उसमें डेटा जो है स्टैटिकली जो है परमानेंटली हम स्टोर कर सकते हैं, डायनेमिक में जो होता है डेटा डायनेमिक होता है, यानी कि वो इरेज हो जाता है। बात आ गई समझ में, एस रैम डी रैम। तो रैम अपन ने पढ़ा है कि सारे प्रोग्राम जो है अपने रैम के अंदर आ जाते हैं, उसको हम एक्सेस कर लेते हैं जब भी हम बूटअप करते हैं अपना डिवाइस। तो ये होती है आपकी वोलेटाइल, यानी कि जब भी हम स्विच ऑफ करेंगे डेटा जो है इरेज हो जाएगा। और एस रैम डी रैम दो तरीके की रैम हो जाती है। बात करते हैं बच्चा लोग एस रैम और डी रैम की, कंपैरिजन देख लेते हैं अपन एस रैम और डी रैम का। तो ये तो हो गई आपकी स्टैटिक और ये हो गई आपकी क्या, डायनेमिक। हम क्विकली जो है इसका डिफरेंस देख लेते हैं, ये आपको कोई भी किताब में नहीं मिलेगा, मैं आपको एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूं ताकि आपको कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो सके। स्पीड की बात करें तो यार एस रैम जो होती है वो फास्टर होती है as compare to D RAM, ठीक है। अब ऐसा क्यों होता है, तो एक चीज होती है बच्चा लोग, memory access time, memory access time. अगर मैंने कोई भी चीज को, इंस्ट्रक्शन को लोड करना चाहा और वो लोड हुआ, इस टाइम को हम क्या कहते हैं, मेमोरी एक्सेस टाइम। कितने टाइम में हम चीज को एक्सेस कर पा रहे हैं, समझ में आ गई बात। तो मेमोरी एक्सेस टाइम क्या हो गया, अगर हम मेमोरी से कोई भी चीज एक्सेस करना चाह रहे हैं उसको कितना टाइम लग रहा है वहां से आने में और एक्सेस होने में, वो हम कहते हैं मेमोरी एक्सेस टाइम। तो जो मेमोरी एक्सेस टाइम है वो एस रैम के अंदर ज्यादा होता है, तेज होता है, और डी रैम के अंदर वो कम हो जाता है। साइज की बात करें तो एस रैम जो है स्टैटिक रैम छोटी होती है as compare to D RAM, तो ये भी एक बहुत अच्छा डिफरेंस है। कॉस्ट की बात करें तो यार फास्टर है तो ऑब्वियसली कोई भी चीज़ फास्टर हो गया आज के ज़माने में। फोर जी और थ्री जी की बात कर लो तो थ्री जी का रिचार्ज जो होता है वो कम होता है, फोर जी का रिचार्ज जो होता है वो महंगा होता है। तो अगर यहाँ पर एस रैम फास्टर है तो ऑब्वियसली एक्सपेंसिव होगी, और ये चीप होती है डी रैम, क्योंकि उसकी जो, अ, क्लासिफिकेशन और जो यू नो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो इतनी अच्छी नहीं है as compare to S RAM.
Used in cache memory और मेन मेमोरी, ये दो मेमोरी होती है, ये भी अगली स्लाइड में पढ़ेंगे, तो अभी सिर्फ दिमाग में डाल लो कि जो एस रैम होती है वो कैश मेमोरी होती है, यूज की जाती है, और डी रैम जो है वो मेन मेमोरी में यूज की जाती है। कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो यार ये कॉम्प्लेक्स होती है थोड़ा एस रैम, क्योंकि ऑब्वियसली छोटी है तो छोटे चिपसेट पे हमारे को ज़्यादा चीज़ें लगानी है, तो हमारे को ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है। डी रैम की बात करूँ तो थोड़ा सिंपल हो जाता है आपके एस रैम से। बात करते हैं आपके सिंगल ब्लॉक के अंदर कितनी चीज़ें होती हैं, तो इसके अंदर जो है एस रैम के अंदर छः ट्रांजिस्टर हो गए, तो ऑब्वियसली यार छः ट्रांजिस्टर हम लगाएंगे तो कॉम्प्लेक्स तो चीज़ होगी। इसमें तो सिंपल होता है, तो इसमें only one transistor is use, ठीक है, ये भी एक बहुत अच्छा पॉइंट है। डेटा की बात करते हैं तो ऑब्वियसली एस रैम है तो स्टैटिक है, तो अगर हम पावर ऑफ करेंगे तो हमारा डेटा जो होगा वो रिटेन हो जाएगा मेमोरी के अंदर, और जो डी रैम है वो डायनेमिक होने की वजह से जो है इरेज हो जाएगी जैसे ही हम पावर ऑफ करेंगे अपना कंप्यूटर। पावर कंजम्पशन की बात कर लेते हैं तो एस रैम जो है वो लोअर पावर कंजम्पशन को है ना यूटिलाइज करता है, डी रैम जो है वो ज़्यादा पावर लेता है अपने फंक्शनिंग के लिए। तो बात आ गई समझ में, क्लियर है सबको, हाँ या ना? हाय रवि, हाय दिशांत, हाय पीयूष, सब क्लियर है सबको? <clears throat> हाय दिव्या, साक्षी को क्लियर है, शिवेश को क्लियर है, आशी को क्लियर है। बच्चा बहुत बढ़िया, अच्छे से मेहनत करो। तो ये चीज़ है क्लियर हो चुकी है एस रैम डी रैम। बात करते हैं यार, आप लोग मुझसे पूछेंगे सर हमारी रैम कितनी है, तो एक नॉलेज के लिए एक छोटी सी चीज़ बता रहा हूँ जो आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक है। तो अगर आप जैसे ही टास्क मैनेजर में जाते हो तो हमेशा अपन ने प्रोसेस एंड टास्क करने के लिए ही टास्क मैनेजर खोला होगा, लेकिन अपन टास्क मैनेजर को जब हम परफॉर्मेंस टैब के अंदर जाते हैं तो वहां पर आप देख सकते हो कि आपका सीपीयू यूटिलाइजेशन कितना है। तो इसमें जब मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया था तब मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन जो था वो था 16% का, यानी कि मैं 1.54 गीगाहर्ट्ज जो प्रो-, मेरा सीपीयू है उसको यूटिलाइज कर रहा हूँ। तो ये होता है आपका जो आपका प्रोसेसर होता है उसका एक नाम है, यानी कि आई फाइव है, आई सेवन है, क्या है, इंटेल का है, कितना गीगाहर्ट्ज जो है आपका प्रोसेसर है, तो वो भी आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर हम बात करते हैं, एक चीज आती है मेमोरी की, तो ये होती है आपकी क्या, रैम। तो आप देख सकते हो कि मेरी आठ जी बी रैम है, उसमें से मैंने 4.6 यूटिलाइज कर रखा है जितने भी प्रोग्राम्स मैं यूज कर रहा हूँ। तो 58% जो है मेरी सीपीयू यूटिलाइजेशन के अलावा मेमोरी जो है रैम, वो मैं यूटिलाइज कर रहा हूँ। अब मैं ये कहाँ यूज कर रहा हूँ, तो सीपीयू जो होता है वो आपका 16% यूटिलाइज कर रहा है, तो कितने प्रोसेस यानी कि कितने प्रोग्राम्स मैंने रन कर रखे हैं। तो बेसिकली क्या होता है, हर प्रोसेस जो होता है वो आपका थ्रेड्स के अंदर बटा हुआ होता है। थ्रेड्स क्या होता है, एक बड़ा प्रोग्राम जैसे मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ लेट्स से, ठीक है, तो उसके अंदर मैं मल्टीपल फंक्शनिंग भी तो यूज करूंगा, तो वो हर टास्क जो होता है वो एक टास्क हो जाता, थ्रेड हो जाता है। तो मैंने इतने प्रोसेसेस यूज कर रखे हैं और इतने थ्रेड्स जो है मैंने चला रखे हैं। अब टाइम मतलब कि मेरा कंप्यूटर कब से जो मैंने मेमोरी क्लियर करी है उससे कितनी देर से मेरा कंप्यूटर जो है चल रहा है। तो 16 मिनट से मेरा कंप्यूटर चल रहा था जब मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया था। बात आ गई समझ में। जब भी कोई टास्क मैनेजर हम खोलते हैं तो वहां पर हम जो है रैम का यूटिलाइजेशन जो है देख सकते हैं कितनी हमारी जो रैम है वो यूटिलाइज हो रही है। बच्चा एक चीज और आती है यहाँ पर एसएसडी। एसएसडी क्या होता है आपका, सॉलिड स्टेट डिवाइस होती है, सॉलिड स्टेट डिस्क।
सॉलिड स्टेट में बेसिकली क्या होता है, ये सबसे फास्टेस्ट होती है एज कंपेयर टू आपका एस रैम, डी रैम और जितनी भी रैम होती है। तो मैंने क्या है अपने कंप्यूटर के अंदर एस एस डी लगा रखी है, तो मैंने अपनी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एस एस डी के अंदर लगा रखा है। तो बच्चा मैंने सोचा है कि ये टेन एक्स फास्टर है as compare to your RAM. तो हम अगर एस एस डी के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम डालते हैं तो हमारा जो बूटिंग सिस्टम होता है ना, बूटअप स्पीड होती है, वो जो है बहुत एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो जाती है। तो बात आ गई समझ में, चलें आगे। Hi Ayushi, I am good, how are you. चलो बात आती है रीड ओनली मेमोरी की। रोम होता है आपका रीड ओनली मेमोरी। तो रीड ओनली मेमोरी का मतलब हो गया it is only use for read, reading के ही पर्पस में आती है। तो ये जब भी हम कोई सीपीयू लेते हैं या फिर कोई कंप्यूटर लेते हैं तो ये ऑलरेडी जो है प्रोग्राम्ड होती है आपके मैन्युफैक्चर के द्वारा और इसको हम बदल नहीं सकते हैं। तो data is placed in ROM during its manufacturing and it can not be change. तो रोम जो होता है ये मैन्युफैक्चर के द्वारा प्रोग्राम किया जाता है और इसको हम जो है चेंज नहीं कर सकते हैं, इसको हम सिर्फ रीड कर सकते हैं। बात आती है मेमोरी किस तरीके की है, तो ये परमानेंट मेमोरी है और नॉन वॉलेटाइल है। ऑब्वियसली परमानेंट जो होगी वो नॉन वॉलेटाइल होगी, डेटा इरेज नहीं होगा जब हम कंप्यूटर को स्विच ऑन स्विच ऑफ करेंगे तो, ठीक है। रैम जो होता है वो फास्टर होता है एज कंपेयर टू रोम, ठीक है, और ये भी इंस्ट्रक्शंस जो है वो परफॉर्म करता है, स्टोर करता है जितने हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम को यूटिलाइज करने होते हैं। तो बात आती है इसके टाइप्स की, तो आपको मिल जाता है पी रोम। पी रोम का मतलब क्या होता है, कोई बताएगा मेरे को क्या है पी रोम का फुल फॉर्म? चैट के अंदर लिख के कोई बताएगा पी रोम का फुल फॉर्म क्या है? Sir you don't reply me, आपने नाम ही इतना कठिन लिख रखा है पांडे जी कि यार वो पढ़ने में ही नहीं आ रहा है, तो थोड़ा हल्का नाम रखो यार। प्रोग्रामेबल रोम, बिल्कुल सही बात है। प्राइमरी नहीं होता बच्चा, किलर गुरु, आपने तो किल ही कर दिया अपने एग्जाम्पल, एग्जाम इससे आंसर से। तो ये होता है आपका प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जब मैन्युफैक्चरर लेता है तो ये खाली आती है, तो जब हम परचेज करते हैं तब जो प्रोग्रामर होता है इसको भर देता है और इसके अंदर जो है जितने भी इंस्ट्रक्शंस लोड करने होते हैं और ये कर देता है, ठीक है। तो इसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं। ये होती है आपकी प्रोग्रामेबल रोम। कौन बताएगा ईपी रोम का फुल फॉर्म? कौन बताएगा ईपी रोम का full form? EP ROM artificial intelligence भी पढ़ाएंगे बेटा थोड़े टाइम बाद। शिवेश बिल्कुल सही बोल रहे हैं बेटा, इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम, ठीक है। तो पी रोम, जब हम पी रोम को जब इरेज कर पाते हैं तो हम उसे क्या बोल देते हैं, EP ROM, as simple as that, ठीक है। तो इसको इरेज जब हम करते हैं ना तो यहाँ पर हम अल्ट्रावायलेट रेस का इस्तेमाल करते हैं। क्या करते हैं, अल्ट्रावायलेट रेस का। जब हम ईपी रोम को अल्ट्रावायलेट रेस से पास करते हैं तो जो डेटा होता है, जो पी रोम में डेटा होता है वो हम इरेज कर पाते हैं, ठीक है।
बिल्कुल सही है सान्या, आप बिल्कुल सही आंसर दे रही हो। पाइथन गुरु चालू होगा दो हफ्ते बाद। अब ई ई पी रोम का फुल फॉर्म कौन बताएगा मेरे को? ई ई पी रोम का फुल फॉर्म कौन बताएगा? E E P ROM, electrically erasable programmable ROM, बिल्कुल सही है Sakshi. Electrically, electrically erasable P ROM. अब क्या होता है, जब हम इलेक्ट्रिकली, हम इसमें यूवी रेडिएशंस का यूज नहीं करते, क्या यूवी रेज का इस्तेमाल हम नहीं करते हैं इसके अंदर। इसके अंदर हम जो है इलेक्ट्रिक का यूज करते हैं, इलेक्ट्रिकल करंट्स का यूज करते हैं इसको इरेज करने के लिए। तो यहाँ पर हमने तीन चीज देख ली कि पी रोम, ई पी रोम और ई पी रोम। तो पी रोम जो होता है वो मैन्युफैक्चर के द्वारा प्रोग्राम किया जाता है। ई पी रोम जो होता है उसकी जो डिटेल्स है, जो इंस्ट्रक्शंस है, जो प्रोग्राम्ड है ऑलरेडी, उसको हम इरेज कर सकते हैं with the help of ultraviolet rays या यूवी रेडिएशंस। ई पी रोम जो होता है आपका वो इलेक्ट्रिकली इरेजेबल होता है, उसमें हम अल्ट्रावायलेट रेज का इस्तेमाल नहीं करते हैं। बात आ गई बिल्कुल समझ में। अब बात आती है एक बहुत ही अच्छी मेमोरी की, that is called as cache memory. तो बच्चा लोग, कैश मेमोरी जो होती है वो बहुत ही फास्टर होती है as compare to RAM. RAM जो होती है आपको प्राइम-, प्राइमरी मेमोरी के अंदर आता है, तो जो कैश मेमोरी होती है वो सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट होती है, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, अगर सीपीयू को कोई इंस्ट्रक्शन चाहिए, कोई सीपीयू को इंस्ट्रक्शन चाहिए प्रोसेस करने के लिए, तो सबसे पहले वो इसके पास जाएगा, कैश मेमोरी के पास, ठीक है। कैश मेमोरी के पास जाएगा, उससे पूछेगा कि भैया आपके पास ये ये चीज़ें हैं क्या, ये मेरे को चाहिए प्रोसेस करने के लिए। अगर कैश मेमोरी के पास वो ऑलरेडी है तो वो सीपीयू को दे देगा और वो प्रोसेस कर लेगा। लेकिन अगर कैश मेमोरी क्योंकि छोटी होती है, ये सारे इंस्ट्रक्शंस नहीं कर सकती है, तो अगर सीपीयू ने इससे पूछा कि भाई मुझे ये इंस्ट्रक्शन परफॉर्म करना है, क्या आपके पास इसकी डिटेल्स हैं, कैश ने बोला मेरे पास नहीं है, तो सीपीयू क्या करेगा, सीपीयू रैम से पूछेगा कि भैया आपके पास ये इंस्ट्रक्शन जो है वो अवेलेबल है क्या आपकी मेमोरी में। अगर वो रैम के पास अवेलेबल है तो रैम उसको प्रोवाइड कर देगी, अगर रैम के पास भी अवेलेबल नहीं है तो वो जाएगी आपके किसके पास, हार्ड डिस्क के पास। हार्ड डिस्क से पूछेगी कि आपके पास ये इंस्ट्रक्शन अवेलेबल है, हार्ड डिस्क बोलेगी हाँ है, और हार्ड डिस्क जो है सीपीयू को वो चीज़ प्रोवाइड कर देगी। बेसिकली ये सेम चीज़ है। अगर आप लोगों को कोई चीज़ अपने घर के अंदर ढूंढनी है तो सबसे पहले आप जो है मम्मी के पास जाओगे, मॉम से पूछोगे कि मम्मी आपके पास ये चीज़ है क्या। अगर वो नहीं है तो आप जो है अपने पड़ोसी के पास जाओगे, उससे पूछोगे कि भैया मेरे को एक किलो शक्कर चाहिए, आपके पास है क्या। अगर पड़ोसी उसको आपको दे देता है तो आप लोग वापस घर आ जाते हो। अगर पड़ोसी के पास भी एक किलो शक्कर नहीं है तो आप जाओगे सीधे किसके पास, दुकान के पास, थोड़ा सा खर्चा करोगे और दुकान से जो है एक किलो चीनी ले आओगे। तो सीपीयू भी बच्चा लोग इसी तरीके से काम करता है। पहले इंस्ट्रक्शन वो पूछेगा कि कैश मेमोरी आपका इंस्ट्रक्शन है क्या, नहीं है तो वो जाएगा रैम के पास, रैम के पास भी नहीं है तो वो हार्ड डिस्क के पास। तो अगर सीपीयू अगर कैश मेमोरी से पहले ही इंस्ट्रक्शन मांग लेता है, अगर कैश मेमोरी उसको दे देती है तो हमारे को इन दोनों के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, तो हमारी जो परफॉर्मेंस होगी वो इंक्रीज हो जाएगी, फैचिंग स्पीड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी अगर कैश मेमोरी के पास भी अवेलेबल डेटा है, ठीक है। अगर हमारी मम्मी बोल देंगे कि बेटा एक किलो चीनी हमारे पास है, तो हम पड़ोसी के पास भी नहीं जाएंगे, शॉप के पास भी नहीं जाएंगे, तो हमारा जो काम है वो जल्दी से हो जाएगा। तो कैश मेमोरी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे कंप्यूटर की। तो ये ज़्यादा बड़ी नहीं होती, ये पाँच एम बी दस एम बी के आसपास ही होती है, पाँच छः एम बी की ही होती है। तो हाँ, ये बहुत जल्दी जल्दी रिफ्रेश होती है। तो अगर हम कोई भी प्रोग्राम जो है फ्रिक्वेंटली यूटिलाइज करते हैं तो वो जो प्रोग्राम है वो कैश के अंदर जाकर के जो है स्टोर हो जाता है, ताकि हम जो उसको फ्रिक्वेंटली यूटिलाइज कर सकें, ठीक है। और ये जो होता है ये मेमोरी आपके डायरेक्टली सीपीयू के ऊपर ही इंटीग्रेटेड होती है, हमारे बोर्ड के ऊपर ही इंटीग्रेटेड होती है। क्लियर है कैश मेमोरी? कैश मेमोरी सबको क्लियर है? बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। यस और no? Yes yes, Sania good, Shivesh good, चलो सब फॉलो कर रहे हैं एटलीस्ट। पांडे जी भी हमारे साथ हैं। चलो बात आती है यूनिट्स ऑफ मेमोरी की। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और अगर आप कंप्यूटर समझना चाहते हो तो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, आपको ये चीज पता होनी ही चाहिए। तो बच्चा लोग क्या होता है बेसिकली, हर मेमोरी जो होती है वो सेल्स के अंदर डिवाइडेड होती है, ठीक है। कोई भी मेमोरी ले लो आप, वो सेल्स के अंदर डिवाइडेड होती है इस तरीके से, ठीक है। तो जो सेल्स होती हैं ये एक डब्बे होते हैं जिसमें आठ ब्लॉक्स होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर भी कुछ आठ ब्लॉक्स होते हैं हर सेल के अंदर, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक ये आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ठीक है। ये होती है आपकी सेल नंबर वन, सेल जीरो से स्टार्ट कर लेते हैं अपन, सेल वन, ऐसे कर करके सेल एन तक अपन जाते हैं। तो ये जो होगी आपकी क्या हो गई, एक मेमोरी हो गई, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है बच्चा, आप लोगों के बिट्स होते हैं, इसके अंदर जीरो वन जीरो वन करके जो है हमारे इंस्ट्रक्शन जो है हम डिफाइन करते हैं या फिर हम डालते हैं, ठीक है। तो इस तरीके के कुछ इंस्ट्रक्शंस होते हैं। तो ये होते हैं आपके एट बिट, एट बिट से हमारी एक सेल बनती है, ठीक है। एट बिट से क्या बनती है, हमारी एक सेल बनती है। तो जो मेमोरी होती है वो सेल्स के अंदर डिवाइडेड होती है, जो कि फर्दर ब्लॉक्स के अंदर होती है। हर ब्लॉक जो होता है वो आपका एक बिट होता है, ठीक है। और एट बिट को हम क्या कहते हैं, एक बाइट। क्या कहते हैं, एट बिट्स को एक बाइट। क्या कहते हैं, एट बिट्स को एक बाइट, ठीक है। तो एक बिट जो हो गया आपका वो एक सेल को डिफाइन करता है, ठीक है, जिसमें हम बाइनरी जीरो और वन डालते हैं, जो कि हमने यहां पर देखा, ठीक है। अब चार बिट्स होती हैं अगर, तो चार बिट्स का मतलब होता है एक निबल, ठीक है, यानी कि आधी बाइट। तो दो निबल बनकर के एक बाइट बन जाता है, ठीक है। चार बिट्स जो होती हैं वो हमारी एक निबल होती है। तो आपने देखा कि अगर कोई ये सेल है, ये कोई सेल है, One two three four five six seven eight blocks में ये बटी हुई है। इसके अंदर जीरो वन इंस्ट्रक्शंस अपन ने दे रखे हैं जो कि बाइनरी होते हैं आपके, ठीक है। तो इसके अंदर जो है मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको एकदम समझ में आए, ठीक है। तो ये जो हो गया आपका, ये एक निबल हो गया। क्यों क्यों हो गया? क्योंकि ये चार बिट्स हो गए, ठीक है। और ये पूरा क्या हो गया आपका, एक बाइट हो गया, which is equals to eight bits. Clear है ये वाला चीज, क्लियर है? तो एक बिट जो होता है आपका एक सेल होता है, चार बिट से आपका एक निबल बनता है और एट बाइट से आपका एक बाइट बनता है। एक एट बिट से आपका क्या बनता है, एक बाइट बनता है। यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पर। तो इनको छोटे में भी फॉर्म में भी बोलते हैं, किस तरीके से बोलते हैं अपन देख लेते हैं अभी। तो 1024 बाइट जो है वो आपका एक केबी बनाती है, ये होता है आपका किलो बाइट्स केबी। 1024 फिर फर्दर केबी जो होगा आपका क्या बनाएगा, 1 एमबी, 1 एमबी। 1024 एमबी क्या बनाएगा आपका, 1 जीबी, ठीक है। 1024 जीबी आपका क्या बनाएगा, 1 टीबी, यानी कि टेराबाइट। अब 1 टीबी यानी कि 1 टेराबाइट आपका क्या बनाएगा, 1 पेटाबाइट, ठीक है। तो इतना ही याद कर लोगे ना तो काफी इतना ही कोर्स में आएगा आपका, इतना ही हम यूटिलाइज करते हैं। ये सब आपके बहुत जो बड़ी बड़ी फर्म्स होती हैं इनके पास बहुत सारा डेटा हमारे को स्टोर करना रहता है, वहां पर ये चीजें काम में आती हैं, ठीक है। तो क्विक रिवाइज कर लेते हैं अपन कि अपन ने इसके अंदर क्या देखा यूनिट मेमोरी के अंदर। तो इसके अंदर अपन ने देखा है कि भैया कलर चेंज कर लेते हैं ताकि समझ में आए आपको। हमने इसके अंदर देखा है कि 8 बिट जो होती है वो होती है आपकी 1 बाइट के बराबर, ठीक है। अब 1024 बाइट्स जो होते हैं वो होते हैं कितने आपके, 1 केबी के बराबर, यानी कि 1 किलोबाइट के बराबर। अब 1 केबी जो होता है आपका, अगर 1024 केबी यहाँ पे मैं कर दूं तो ये बन जाता है आपका 1 एमबी, यानी कि 1 मेगाबाइट। 1 एमबी, 1024 एमबी की अगर मैं बात करूँ तो बना जाता है आपका 1 जीबी। 1024 जीबी की बात करूँ मैं तो बना जाता है 1 टेराबाइट। 1024 टेराबाइट की बात करूँ मैं अगर तो वो बना जाता है आपका 1 petabyte, as simple as that. तो ये जो चार्ट है ये आपको एकदम याद होना चाहिए कि कितनी चीज़ क्या बना रही है, ठीक है। Hi unique, welcome, good morning. कोई भी डाउट है इसके अंदर? कोई भी डाउट है या क्लियर है बताओ फिर, वरना अपन जो है रिपीट करेंगे एक बार। Good morning Om, good morning Ayushi. Clear है सबको ये वाला चार्ट कि 8 बिट जो एक बाइट बनाती है, 1024 बाइट आपकी जो है 1 केबी बनाती है, केबी एमबी होता है। चलो आगे चलें फिर। हाय नॉलेज बाय, अगर आपको देखना है कि भैया आपकी कैश मेमोरी कितनी है, तो बच्चा अगर आप जाओगे परफॉर्मेंस के अंदर, ठीक है, परफॉर्मेंस के अंदर यहाँ पर आप जाओगे ना L one, L two, L three cache, तो ये आपकी बताते हैं कि कितनी कैश मेमोरी आपकी L one, L two, L three में। L one, L two, L three कुछ भी नहीं होता है, ये लेवल्स में डिवाइड होती है आपकी कैश मेमोरी। तो आप यहाँ देख सकते हो कि इन जब इन सब चीज़ों का आप समअप करोगे ना तो आपको टोटल कैश मेमोरी कितनी है आपकी, ये आपको मिल जाएगी। तो यार हम जो है हमेशा एंड टास्क करने के लिए ही जो है इसका यूज़ करते थे टास्क मैनेजर का, लेकिन जब आप इसको इनडेप्थ देखते हैं तो यार कितनी सारी चीज़ें हमारे को देखने को मिल जाती हैं। तो अगर आपको कैश मेमोरी अपनी चेक करनी है कितनी है, तो यहाँ पर जाना आप, नीचे आपको L one, L two, L three cache की मेमोरी आपको डिफाइन करी हुई मिल जाएगी। अब बात आती है सेकेंडरी मेमोरी की, ठीक है। तो सेकेंडरी मेमोरी जो होती है वो आपकी परमानेंट मेमोरी होती है। क्या होती है? परमानेंट मेमोरी होती है। परमानेंट मेमोरी यानी कि ये होती है आपकी क्या, जैसे ये दिमाग के अंदर ये चीज़ घुसी हुई है ना हमारे, कि हमारी जो नोट्स है, हमारी नॉलेज है वो घुसी हुई है, उसी तरीके से जो है कंप्यूटर की मेमोरी होती है सेकेंडरी मेमोरी, और ये होती है नॉन वॉलेटाइल। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नॉन वॉलेटाइल का मतलब होता है कि अगर हम कंप्यूटर को रिफ्रेश करेंगे, शट डाउन करके रीस्टार्ट करेंगे, तो उसकी जो मेमोरी है वो स्टोर रहेगी, वो डिलीट नहीं होगी। तो जो भी हम फाइल्स अपनी, अ, स्टोर करते हैं अपनी मेमोरी के अंदर, अपने हार्ड डिस्क के अंदर, वो उड़ती नहीं है, वो परमानेंट हो जाती है। तो जनरल डेफिनेशन की बात कर लेते हैं कि the secondary storage devices which are built into the computer or connected to the computer are known as secondary memory. It is non-volatile, so the data stored is permanent and it won't be erased when computer is turned off. ठीक है, दोनों चीजें क्लियर हो गई, परमानेंट है, नॉन वॉलेटाइल है। तो बात आती है कि सेकेंडरी मेमोरी पहले क्या करती है, आपकी प्राइमरी मेमोरी के अंदर डेटा डालती है, फिर सीपीयू को देती है। तो अपन ने यहाँ पर देखा था कि इनपुट होता है, सीपीयू होता है, सीपीयू पहले किससे पूछता है, कैश मेमोरी से पूछता है, ठीक है। कैश मेमोरी के पास नहीं है तो रैम के पास जाता है, अगर रैम के पास भी नहीं है तो सेकेंडरी मेमोरी में जाता है। तो जब सेकेंडरी मेमोरी से हम किसी चीज़ को एक्सेस करते हैं तो वो आपकी रैम के अंदर पहले आती है, जो कि आपके प्राइमरी मेमोरी होती है, और फिर सीपीयू उसको प्रोसेस करने के लिए यूटिलाइज करता है। तो क्लियर है थ्री नो पॉइंट्स। चलो बात आती है हार्ड डिस्क की। बच्चा हार्ड डिस्क जो होता है हमारे जो कंप्यूटर होता है उसका मेन स्टोरेज होता है और कुछ इस तरीके से लगता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम हार्ड डिस्क को हार्ड ड्राइव भी बोलते हैं। एक मैग्नेटिक डिवाइस होती है ये, मैग्नेटिक डिस्क होती है। कौन सी डिस्क होती है ये? मैग्नेटिक डिस्क होती है ये, जिसमें हम अपना डेटा जो है परमानेंटली स्टोर करते हैं और एक्सेस करते हैं। तो ये आप लोगों ने देखा होगा, अपना कंप्यूटर किसी ने जब खोला होगा तो इस तरीके की जो हार्ड डिस्क हमारे को देखने को मिल जाती है। लैपटॉप के अंदर इतनी सी होती है ये, ठीक है। तो ये जो होती है आपको टीबीज में भी देख सकती है, आपके 200 जीबी में भी देख सकती है, दो सौ छप्पन जीबी में भी आती है, 1 टीबी में भी आती है। तो जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, हमारे को डेटा जो है वो हाई क्वालिटी में स्टोर करना रहता है, इसलिए हम इसे हाई मेमोरी में यूज़ करते हैं। जैसे कि मेरे अगर कंप्यूटर की बात करूँ मैं तो 1 टीबी मेरी इंटरनल हार्ड डिस्क है, ठीक है। आप लोगों की कितनी कितनी है किसी को पता है कितनी हार्ड डिस्क है आप लोगों की?
कितना डेटा आप स्टोर कर सकते हो अपने मेमोरी में, कंप्यूटर की मेमोरी में, अपनी मेमोरी में नहीं। निशांत फ्रेंडशिप बाद में कर लेना बच्चा, जिससे फ्रेंडशिप कर रहे हो वो आगे निकल जाएगा, इसलिए पढ़ाई कर लो पहले, ठीक है। आप लोगों की कितनी कंप्यूटर की मेमोरी है बताओ? 512 एसएसडी लगा रखी है अविनाश ने भैया, बहुत तेज क्विकली आपका जो लैपटॉप है वो खुल जाता था होगा। साक्षी आपको नहीं पता है तो आप पता करो बच्चा कितनी है। श्रेयस की है वन टी बी, पांडे जी की वन टी बी, अविनाश ने एसएसडी लगा रखी है, तो बहुत ही फास्ट होगा इसका कंप्यूटर, ठीक है। अब जो होता है क्या हो रहा है, ये हमारा होता है इंटरनल कि हमारा किस तरीके से जो है हार्ड डिस्क के अंदर जो माल है वो भरा हुआ है। अब हम इसको क्विकली देखते हैं किस तरीके से जो है इसमें हम बांटते हैं चीज़ों को, ठीक है। चलिए, तो ये होता है आपका आर्म असेंबली। इसके अंदर क्या होता है, ये जो आर्म आप देख पा रहे हो ना, ऐसे आर्म जो होता है असेंबल्ड होता है इस आर्म असेंबली के ऊपर, ठीक है। अब ये जो है ये आपका एक आर्म होता है, ये आर्म देख रहे हो, ये आर्म, ये होता है आर्म। बहुत सारे आर्म्स जो होते हैं वो आपके आर्म असेंबली पे बने हुए होते हैं। हर आर्म के अंदर एक प्लेटर होता है। प्लेटर क्या होता है, ये जो पूरा है ना, ये, ये पूरा एक क्या है, एक प्लेटर है। ये क्या है, एक प्लेटर है। ये क्या है, एक प्लेटर है। तो आर्म असेंबली के अंदर एन नंबर ऑफ आर्म्स होते हैं। अब जितने आर्म्स होंगे उतने ही हमारे प्लेटर्स भी लगे हुए होंगे, ठीक है। अब जो प्लेटर्स है वो फर्दर डिवाइडेड होते हैं सेक्टर के अंदर। तो ये जो सेक्ट, ये जो चीज़ है ना, ये जो चीज़ आपको दिख रही है, ये क्या है, एक सेक्टर है। ये क्या है, एक सेक्टर है। ये क्या है, एक सेक्टर है, ठीक है। तो हर सेक्टर जो होता है वो फर्दर डिवाइडेड होता है किसके अंदर, सॉरी माफ करना, हर जो प्लेटर है वो उसके अंदर होता है एक ट्रैक, हर ट्रैक के अंदर होता है एक सेक्टर, ठीक है। तो ये जो है एक सेक्टर है, ये एक सेक्टर है, ये एक सेक्टर है। तो मल्टीपल सेक्टर्स जो होते हैं वो आपके एक ट्रैक के अंदर होते हैं और उसके अंदर जो है हम चीज़ों को स्टोर करते हैं। तो अगर मैं ट्रैक की बात करूं तो जो ट्रैक होता है वो एक सिलेंडर फॉर्म में जो है पूरा स्ट्रक्चर्ड होता है और यहाँ पर एक स्पिंडल लगा हुआ है जहां से ये जो चीज़ है ये रोटेट होती है और हम डेटा को एक्सेस कर पाते हैं। तो अगर ब्रॉडली में बात करूं तो आपका यहाँ पर एक आर्म लगा हुआ रहेगा, आर्म से आपका एक फर्दर एक आर्म होगा जिसके अंदर आपका एक क्या होगा, एक प्लेटर होगा, ये होगा आपका प्लेटर, ठीक है। अब ये प्लेटर जो है ये फर्दर डिवाइडेड होगा किसके अंदर, ट्रैक के अंदर, ठीक है। और ये ट्रैक फर्दर डिवाइडेड होगा किसके अंदर, सेक्टर के अंदर, जहां पर हम चीजों को स्टोर करते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो जब सेक्टर भर जाएगा तो इस तरीके से कुछ जो है आपको दिखने लगेगा, ट्रांसपेरेंट नहीं होकर के वो जो है भर जाएगा। तो हम देखेंगे कि भैया ये वाला सेक्टर जो है भरा हुआ है, ठीक है। बात आ गई समझ में। तो हमारा जो आर्म है उसमें हमारा क्या लगा हुआ है, प्लेटर। तो जो प्लेटर है वो फर्दर डिवाइडेड है किसके अंदर, ट्रैक्स के अंदर। ट्रैक्स फर्दर डिवाइडेड है आपका सेक्टर्स के अंदर और इसके अंदर हमारा डेटा जो है वो स्टोर होता है।
ठीक है। और ये है रोटेशन होता है स्पिंडल का। जब ये स्पिंडल रोटेट करता है तो ये जो आर्म है ये रीड करता है आपके डेटा को। क्लियर हो गई बात? थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन समझने की कोशिश करो। इमेजिन करो कि एक हार्ड डिस्क है, उस पर एक आर्म लगा हुआ है, उस पर एक गोल प्लेटर है, फिर उसके अंदर एक ट्रैक है और उसके अंदर छोटे-छोटे सेक्टर्स फर्दर डिवाइडेड हैं। किसी ने आपको नहीं बताया होगा कि ऐसा भी कुछ होता है, ठीक है, नहीं बताया ना आज तक। तो हार्ड डिस्क जो हम लेते हैं भैया, उसके अंदर ऐसे पूरा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर अपन जो है फर्दर हमारा जो डेटा है वो उसको रीड करते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा पुराने जमाने में एक यू नो म्यूजिक सिस्टम होता था, वो ऐसे ऐसे गोल घूमता था, उसके ऊपर हम जो एक आर्म था वो रख देते थे। तो जब वो आर्म उसके ऊपर रख देते थे ऐसे, और जो प्लेट थी ये वो ऐसे ऐसे घूमती थी और वो आर्म जो था उसको रीड करता था और हमारे को सॉन्ग्स प्ले करता था, राइट। तो वही चीज़ जो है यहाँ पर अच्छी टेक्नोलॉजी के अंदर हम मैग्नेटिक डिवाइस के अंदर देख सकते हैं। हाय समीर, वेलकम। निशांत पूछने कि एच डी डी के अलावा एस एस डी भी डाल लो तो वेस्ट है क्या? नहीं, जो आप हार्ड डिस्क है आप उसको सेम डाल सकते हो। जो आपका सीडी लगाने वाला जगह है ना, उसमें आप निकाल करके आप एस एस डी लगा सकते हो, अपना ऑपरेटिंग सिस्टम उसके अंदर लगा दो और हार्ड डिस्क को as a hard disk use करो, वहां पर आपको पूरा का पूरा जो है, जो स्पेस है वो मिल जाएगा अगर आप एस एस डी के अंदर अपना ऑपरेटिंग सिस्टम डाल दोगे तो। हाई टेक्निकल कंबोज, वेलकम। मदाब बोल रही है sir you are the best teacher. Thank you बच्चा, ये सब आप लोगों की कृपा है कि आज मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। तो एक रिक्वेस्ट आप लोगों से करी थी कि अनअकैडमी पे जाकर के, ऐप पे जाकर के फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, ताकि मेरे को भी मोटिवेशन मिले आप लोगों को और अच्छी अच्छी चीज़ें ला करके पढ़ाने का, ठीक है। तो अब बात आती है कि जो सिलेंडर है ये पूरा का पूरा सील्ड है और जो डेटा है that is stored in tracks, sectors and cylinders. Clear है बात? एकदम क्लियर। बात कर लेते हैं हम ब्लू रे डिस्क की। जो सेकेंडरी मेमोरी होती है इसके अंदर हम डेटा स्टोर करते हैं, तो ये सबसे पहली चीज आती है आपकी ब्लू रे डिस्क। ब्लू रे डिस्क ये आपको देखने को मिल जाती है दो जो दो चीजों में, एक होती है आपकी सिंगल लेयर, एक होती है आपकी डबल लेयर, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर हम हाई डेफिनेशन जो है डेटा को स्टोर करते हैं तो इसलिए थोड़ी सी कॉस्टली होती है। तो जो सिंगल लेयर होती है उसमें अपन 25 जीबी तक जो है डेटा को स्टोर कर सकते हैं, और जो डुअल लेयर होती है उसमें हम 50 लेयर, 50 जीबी तक के डेटा को स्टोर कर सकते हैं ब्लू रे डिस्क के अंदर। तो ब्लू रे डिस्क जो होती है वो बेसिकली हाई क्वालिटी कंटेंट को स्टोर करने के लिए होती है, ठीक है। बात आती है यहाँ पर मैग्नेटिक डिस्क की। अब मैग्नेटिक डिस्क के अंदर जो हमारा इंपॉर्टेंट डेटा होता है ना, हम उसको स्टोर करते हैं, जो कि हमारा थोड़ा सा जो है सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो है हम सोच सकते हैं। तो आप लोगों ने छोटी-छोटी कैसेटें देखी होगी जो आपके पेरेंट्स ने यूज करते होंगे पुराने जमाने में टेप के अंदर। तो उसके अंदर आप देख सकते हो कि जो है, उम, अ, एक मैग्नेटिक टेप होता है, ब्लैक कलर का रिबन होता है, राइट। तो वो भी क्या होता है, एक मैग्नेटिक डिस्क का एक छोटा सा एग्जाम्पल है, ठीक है। तो मैग्नेटिक डिस्क के अंदर भी हम अपना डेटा को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। ये होती है आपकी क्या, पेन ड्राइव, पेन ड्राइव आप सभी को पता है कि यार ऐसी छोटी सी ड्राइव होती है, ये सोनी की सोलह जीबी की है, तो मैं इसके अंदर सोलह जीबी तो नहीं लेकिन कुछ पंद्रह जीबी के आसपास, साढ़े पंद्रह जीबी के आसपास जो है डेटा को स्टोर कर सकता हूँ। तो जो आपकी पेन ड्राइव होती हैं वो जो यूएसबी पोर्ट लगा होता है वो 2.0 भी हो सकता है और 3.0 भी हो सकता है। तो यूएसबी पोर्ट हमारे को अभी आज के ज़माने में यूएसबी पोर्ट मिल जाते हैं 2.0 और 3.0। तो अगर आपको फास्टर ट्रांसफर स्पीड चाहिए, जब हम डेटा को ट्रांसफर करते हैं पेन ड्राइव से कंप्यूटर के अंदर, तो एक ट्रांस, ट्रांसफर रेट होती है, राइट। तो 2.0 के अंदर कम होती है, 3.0 के अंदर फास्टर होती है, क्योंकि उसके अंदर एक अच्छा सा पोर्ट लगा रहता है। तो जब आप देखोगे अपनी पेन ड्राइव को, तो अगर यहाँ पर ब्लू कलर का कुछ पोर्ट होगा तो मतलब कि वो 3.0 पोर्ट है, वहाँ पर उसके अंदर फास्टर स्पीड जो है आपको देखने को मिल जाती है ट्रांसफर रेट के रूप में, ठीक है। बात आती है ये क्या है, यह है आपका मेमोरी कार्ड, ठीक है। इसको अपन जो है मोबाइल के अंदर लगाते हैं, सभी लगाते होंगे, ठीक है। साक्षी के पास 3.0 है। साइज कितना होता है इसमें डिपेंड करता है कि पर्टिकुलर एमबीज में भी हो सकता है, जीबीज में भी हो सकता है। इसमें हम लार्जर डेटा भी स्टोर कर सकते हैं मैग्नेटिक डिस्क के अंदर, लेकिन ये क्योंकि सेंसिटिव होता है इसको हम ज़्यादा यूटिलाइज नहीं करते हैं, तो इसमें हम ज़्यादातर कम ही डेटा को यूटिलाइज करते हैं। तो फ्लॉपी से तो बड़ा है, ये तो सोच-, सोचने वाली बात ही नहीं है। ये होता है आपको बच्चा लोग मेमोरी कार्ड, देखो कितना छोटा सा कार्ड है और इसकी जो स्पेस है वो है सिक्सटी फोर जी बी। ये ईवो का है, सैमसंग का। तो ईवो जो होता है प्लस उसकी ट्रांसफर रेट बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो जब हम हाई परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो हमारे को ट्रांसफर रेट जो होती है बहुत ज़्यादा चाहिए होती है। तो हम ये प्रेफर करते हैं कि हम अच्छे से अच्छे स्पीड वाला मेमोरी कार्ड जो है अपने मोबाइल के अंदर लगाएं, ठीक है। तो ये छोटा सा जो चिप है ये आपका चौंसठ जी बी तक स्टोर कर सकता है, एक सौ अट्ठाईस जी बी तक स्टोर कर सकता है, दो सौ छप्पन का भी स्टोर कर सकता है, ठीक है। तो ये भी हमारा एक एग्जाम्पल है सेकेंडरी मेमोरी का। एक और एग्जाम्पल आपको देखने को मिल जाता है सेकेंडरी मेमोरी का, जो होता है आपका सीडी। सीडी क्या होता है, कॉम्पैक्ट डिस्क होती है आपकी। कॉम्पैक्ट डिस्क कुछ इस तरीके से होती है, हम सभी ने देखी होगी। जब हम पहले के ज़माने में जब सीडी ज़्यादा चलती थी तो हम जो है सीडीज का यूज़ करते थे मूवीज़ देखने के लिए, ठीक है। तो अगर मैं सीडी की बात करूँ तो यहाँ पर लिखा हुआ है सात सौ एम बी और 80 मिनट्स। इसका मतलब क्या हुआ कि ये सात सौ एम बी तक डेटा को स्टोर कर सकता है और 80 मिनट्स की रिकॉर्डिंग को ये स्टोर कर सकता है अच्छी क्वालिटी के अंदर, ठीक है। बात करता हूं यहाँ पर लिखा हुआ है री रिकॉर्डेबल। री रिकॉर्डेबल का मतलब होता है मैं इस डेटा को डिलीट करके वापस से नया डेटा डाल सकता हूं just as a pen drive. तो जो री रिकॉर्डेबल होती है वो थोड़ी सी कॉस्टली हो जाती है क्योंकि हम उसमें डेटा को डिलीट करके वापस से भर रहे हैं, ठीक है। 52x मतलब कि इसकी 52x स्पीड होती है, ठीक है। और वहीं मैं अगर बात करूं इस डीवीडी की, तो सीडी और डीवीडी दो चीज मिल जाती हैं। तो डीवीडी होती है उसकी कैपेसिटी कितनी हो जाती है आपकी 4.7 जीबी, ठीक है। और उसकी ट्रांसफर रेट की बात करूं मैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है 16x, ठीक है। तो डीवीडी और सीडी दो चीजें होती हैं। तो जो सीडी होती है उसकी मेमोरी होती है आपकी 700 एमबी, तो इसके अंदर हम कम डेटा यूज करते हैं। और डीवीडी जो होती है आपकी वो होती है आपकी 4.7 जीबी से लेकर के 8.5 जीबी तक। बात हो गई क्लियर सीडी और डीवीडी की।
कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने बचपन में ना दस रुपए में जाकर के चार मूवीज आती थी, वो वो डीवीडी ली है, क्योंकि उस टाइम जो है आपकी अवेलेबल ही नहीं होती थी मूवीज नेट के ऊपर, नेटफ्लिक्स वगैरह होता नहीं था। तो मैं तो जाकर के भैया दस रुपए की सीडी लाता था किराए पे, चार मूवी देख करके वापस लौटा के आ जाता था। तो अविनाश भाई ने देखा है, सबने देखा है, कंबोज ने भी देखा है भैया वो वो जमाना, हमारे ज़माने में ये सब होता था, ठीक है। एक चीज़ और बताता हूँ, जब आप सीडी को उल्टा करोगे ना बच्चों, तो जो खाली जब सीडी होगी ना, तो उसका जो है यहाँ पर एक मोटा सा आपको एक सेक्टर यानी एक ट्रैक देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इमेजिन करो ये एक प्लेटर है, इसके अंदर प्लेटर के अंदर क्या है, एक ट्रैक है और इसके अंदर कुछ सेक्टर्स हैं। तो जब आप इसको फिल करोगे ना, तो वो जो ट्रैक है वो बढ़ते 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 यहाँ तक आ जाएगा। इसका मतलब जो आपकी सीडी है वो फुल्ली भरी हुई है, ठीक है। और अगर ये जो ट्रैक है ये मेरे को दिख पा रहा है, आप अपने पास कोई सीडी होगी उसके अंदर देखना कि अगर वो आधी भरी हुई होगी ना, तो आपको यहाँ पर एक ऐसा सा ट्रैक देखने को मिलेगा। तो इससे हम पता कर सकते हैं कि हमारी जो सेकेंडरी मेमोरी सीडी है उसकी कितनी कैपेसिटी अभी तक फुल है, ठीक है। बहुत ही अच्छी चीज बता रहा हूं मैं आपको। चलो बात आती है हमारे क्विक रिवीजन की। तो हमने देखा कि यार एक मेमोरी है वो फर्दर डिवाइडेड है आपकी प्राइमरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी जो है वो दो तरीके की होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी और एक रीड ओनली मेमोरी। रैम जो है वो आपकी दो तरीके की होती है, जिसमें हम डेटा को परमानेंट स्टोर कर सकते हैं, दैट इज कॉल्ड स्टैटिक, और डेटा जो है इरेज हो जाता है after the restart of the computer, that is called as dynamic. ROM की बात करते हैं तो प्रोग्रामेबल रोम हो जाती है जो कि मैन्युफैक्चर के द्वारा यू नो प्रोग्राम की जाती है। इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम वो होती है जिसको हम इरेज कर सकते हैं अल्ट्रावायलेट रेस पास करके। और ईईपी रोम वो होती है जिसको हम इरेज तो कर सकते हैं लेकिन यूवी रेडिएशन से नहीं, किससे, इलेक्ट्रिकली। बात आ गई समझ में। सेकेंडरी मेमोरी की अभी बात करते हैं। हमने दो, अभी हमने बहुत सारी चीज़ें देखी हैं, तो हार्ड डिस्क देखी अपन ने, मैग्नेटिक टेप देखा, सीडी, डीवीडी, डिस्क, ये सब देख लिए। तो इसमें जो है हम डेटा को परमानेंटली स्टोर कर पा रहे हैं, इसके अंदर हम जो है परमानेंटली स्टोर ना करके टेम्पररी स्टोर कर रहे हैं ताकि हमारे जो कंप्यूटर की परफॉर्मेंस बहुत फास्ट हो सके। तीसरी चीज़ जो थी वो थी कैश मेमोरी। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, सीपीयू जो है सबसे पहले पूछेगा कैश मेमोरी कि आपके पास, मेरे पास जो इंस्ट्रक्शन मेरे को प्रोसेस करना है उसके इंस्ट्रक्शंस हैं क्या। अगर वो बोलता है नहीं तो वो जाएगा रैम के पास, फिर वो जाएगा फर्दर सेकेंडरी के पास। ये निचोड़ है पूरा जो भी अपन ने अभी तक पढ़ा। क्लियर है? क्लियर है सबको कि मेमोरी किस तरीके से बटी हुई है? क्लियर है सबको किस तरीके से जो मेमोरी है वो हमने डिवाइड करी है फर्दर चीज़ों के अंदर? चलो अविनाश को क्लियर है, साक्षी को क्लियर है, निशांत को क्लियर है। तो आज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कम से कम तीस चालीस बच्चे तो मेरे को फॉलो करेंगे Unacademy App पर, नीचे लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर अपन दो मिनट लेते हैं, डाइजेस्ट करो चीज़ों को, जल्दी नहीं करेंगे, धीरे चलना है तो धीरे भी चल सकते हैं अपन। फीडबैक जो है वो देते रहना अपने चैट्स के थ्रू, ठीक है।
Payal, I will try to provide you the P-, uh, PDF. उसके लिए ज़रूरी है कि आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मैं ट्राई करूँगा पीडीएफ देने का, ठीक है। डाइजेस्ट हो गई चीज़ें। अभी बताओ कि कौन-कौन जो है वेब सीरीज देख रहा है, कौन सी वेब सीरीज देख रहा है अभी रिसेंटली, कौन सी स्टार्ट करी है, कौन सी वेब सीरीज देख रहे हो? मैं अभी शायद शेरनी देखूँगा आजकल में। नेक्स्ट क्लास बच्चा कल होगी। मैग्नेटिक मीडिया बच्चा वो होता है जिसमें मैग्नेटिक टेप लगी रहती है, उसके अंदर हम डेटा को स्टोर करते हैं, ठीक है। आशी आपका नेम दस बार ले तो लिया मैंने। मुर्तज़ा हाय, चलो क्लियर है। बच्चे लोग कोई सी भी वेब सीरीज नहीं देख रहे हैं, बच्चा पढ़ने वाले बच्चे हैं। साउथ मूवी देखते हो अविनाश? आती साउथ, साउथ वाली लैंग्वेज आती है या डब में देखते हो? हाय दिव्या, चलो जल्दी से चैट में लिखो, तब तक मैं पानी पी लेता हूँ। चलें आगे। अब बात आती है आउटपुट यूनिट्स की। तो आउटपुर unit बच्चा वो यूनिट होती है जिसके अंदर हम जो है सीपीयू जब कोई चीज़ प्रोसेस करता है और उसको रिजल्ट में देता है तो हम आउटपुर unit में उसका आउटपुट देखते हैं, ठीक है। तो unit produces output generated by CPU in human readable form. Obviously जब कोई चीज़ प्रोसेस करेगा कंप्यूटर तो 101 में तो उसका आउटपुट नहीं देगा ना, क्योंकि हमारे को 10 वाली भाषा तो आती नहीं है। तो हमारे रीडेबल फॉर्म में जो है सीपीयू उस चीज़ को प्रोसेस करता है, प्रोसेस करने के बाद उसको हमारे को आउटपुर unit पे उसका रिजल्ट दे देता है, as simple as that, output unit. अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन आ रहा है कि can you guys name some output devices? Chat में दो आंसर, आउटपुट डिवाइसेस का नाम दो, फिर हम एक एक करके जो है आउटपुर यूनिट्स देखेंगे। मुर्तज़ा भी कोई वेब सीरीज नहीं देखते हैं, सिर्फ पढ़ाई करते हैं। चलो मॉनिटर, स्पीकर, प्रिंटर बोल रहे हैं सब लोग। पायल बोल रही है मॉनिटर बिल्कुल सही है, साक्षी बिल्कुल सही है, शिवेश सही है, अविनाश बिल्कुल सही है। कीबोर्ड भी, कीबोर्ड कौन बोल रहा है यार? श्रेयस, आपने मेरा कल वाला वीडियो नहीं देखा क्या यार? कीबोर्ड जो होता है बच्चा वो इनपुट यूनिट है। ऐसे आंसर मत दो यार, दिल दुखता है फिर। पांडे जी बोल रहे हैं मॉनिटर स्पीड प्रिंटर सही है। यश मित्तल गुड मॉर्निंग बच्चा। आयुषी बोल रही है मॉनिटर। चलो कीबोर्ड इनपुट है, साक्षी बिल्कुल सही है। साक्षी आप ट्विटर बन, अ, इनका, इनका एजुकेटर बन जाओ, ठीक है। तो अब बात करते हैं आउटपुट डिवाइस की। सबसे पहली आउटपुट डिवाइस आ जाती है आपकी मॉनिटर। मॉनिटर को हम स्क्रीन भी बोलते हैं और हमको जो रिजल्ट देखने को मिलता है प्रोसेस करने के बाद सीपीयू को, वो कहाँ पर देखने को मिलता है? मॉनिटर के ऊपर। जैसे ही मैंने कीबोर्ड, कीबोर्ड आपकी क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, जैसे ही मैंने इसे प्रेस किया वो कैरेक्टर मेरे को जो है मॉनिटर पे मिल जाता है। तो आउटपुट जो है मेरे को कहाँ पे मिल रहा है? मॉनिटर के ऊपर। तो मॉनिटर क्या हुआ, मेरा आउटपुट डिवाइस हुआ, एज सिंपल एज दैट। तो आउटपुट डिवाइस के अंदर आप देख सकते हो कि टेक्स्ट देख सकते हो, इमेजेस देख सकते हो, ऑडियो वीडियो कुछ भी देख सकते हो आउटपुट डिवाइस के अंदर, ठीक है। फिर बात आती है आपके दो तरीके के डिस्प्ले मिल जाते हैं आपके, वीडीटी और वीडीयू। और ये जो डिस्प्ले होते हैं ये सीआरटी, एलसीडी, एलईडी, ओलेड कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो हम इन सब चीज़ों को जो है अभी विस्तार में देखने वाले हैं। तो मॉनिटर को हम फर्दर डिवाइड कर देते हैं सीआरटी, एलसीडी, एलईडी के अंदर, ठीक है। बात आती है सीआरटी मॉनिटर की। तो आप सभी लोगों ने बचपन में ये वाले मॉनिटर देखे होंगे, बहुत बड़े सारे भारी मॉनिटर्स होते हैं ये, ठीक है। तो जब हम इसको खोलते हैं, इसको मैंने एक्चुअली खोला भी, जो मेरे, मेरे डैड जो है वो सीआरटी जो टीवी है वो देखते हैं आज भी, उनको लगता है कि भाई साहब इसके अंदर क्लैरिटी और साउंड जो है बहुत ही गजब का आता है। तो अगर हम उसको खोलते हैं ना तो इस तरीके से जो है हमारे को स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है सीआरटी मॉनिटर के अंदर। तो इसके अंदर जो है आप लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा होगा कैथोड रे ट्यूब्स का इस्तेमाल होता है। सीआरटी मॉनिटर का मतलब ही यही होता है, सीआरटी का मतलब होता है कैथोड रे ट्यूब्स, ठीक है। बड़े बड़े होते थे, जॉयस्टिक भी आपका इनपुट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। कैथोड रे ट्यूब्स होती हैं इतनी बड़ी बड़ी। तो इसके अंदर क्या होता है, ये जो चीज आप देख पा रहे हो ना, ये चीज, ये जो चीज आप देख पा रहे हो ना, ये चीज, यहां पर क्या होता है, आपके कैथोड रे जो ट्यूब होती है वो एक बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है उसको प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन्स की बहुत सारी बीम्स होती है ना, वो क्रिएट करता है आपका कैथोड रे ट्यूब और एक इलेक्ट्रॉन गन बनाता है। तो बहुत सारी जब इलेक्ट्रॉन्स की लेयर्स जो है ये कैथोड रे ट्यूब बनाएगा तो क्या होगा, एक ये सब इलेक्ट्रॉन्स हैं और ये क्या है, एक इलेक्ट्रॉन गन है, ठीक है। तो जब ये इलेक्ट्रॉन्स की बीम, इलेक्ट्रॉन्स की गन जब जाकर के स्क्रीन पे भिड़ती है, स्क्रीन कौन सी हो गई आपकी, फ्लोरोसेंट सरफेस। तो ये जब जाकर के आपके एक फ्लोरोसेंट सरफेस से भिड़ते हैं तब क्या होता है, एक करंट रिलीज होता है और उससे जो है हमारे को डेटा, हमारा जो हमारा आउटपुट है वो देखने को मिलता है। तो कैथोड रे ट्यूब्स जो होती हैं वो आपकी इलेक्ट्रॉन्स बीम को बनाती हैं, उससे एक, एक इलेक्ट्रॉनिक गन बनती है जो कि एक फ्लोरोसेंट सरफेस पे जाकर के भिड़ती हैं और आपको इमेज देखने को मिल जाती है आपकी स्क्रीन के ऊपर। तो ये हो रहा है आपके सीआरटी के अंदर, ठीक है। तो पेन ड्राइव को अपन एज एन इनपुट डिवाइस ले सकते हैं क्योंकि अपन जो है डेटा अपन उसको दे रहे हैं, तो लेकिन हम उसको इनपुट और आउटपुट में नहीं बाइफर्केट कर सकते हैं क्योंकि वो एक स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है। हम एज एन इनपुट उसको बोल सकते हैं, ठीक है। हम उसको स्टोरेज डिवाइस बोलेंगे, बेसिकली हम उसको इनपुट आउटपुट में डिवाइड नहीं करेंगे पेन ड्राइव की अगर हम बात करते हैं तो।
बात आ गई, क्लियर हो गई सीआरटी मॉनिटर क्या होते हैं। अब बात आती है एलईडी और एलसीडी की। तो एलसीडी का फुल फॉर्म होता है आपका, कौन बताएगा? एलसीडी एलईडी कौन बताएगा फुल फॉर्म? मैं ट्राई करूंगा एक पूरा एक सेशन लूं जिसमें आपको सारे जितने फुल फॉर्म्स होंगे ना एंड में जाकर के उसको आपको बताऊं, ताकि एक एक नंबर क्वेश्चन आए तो आप बता सको। कौन बताएगा एलईडी और एलसीडी का full form? Hi Arvind, welcome to the class बच्चा। कौन बताने वाला है LCD LED? Liquid crystal display, बिल्कुल सही, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। एलईडी का कौन बताएगा? टेक्निकल कंबोज जी, कितनी बार नाम बोले आपका? लाइट एमिटिंग डायोड, बिल्कुल सही है यार, तुम लोगों को तो सब आता है यार, सब पहले से ही आता है। लाइट एमिटिंग डायोड, ठीक है। तो आपको आज के ज़माने में एलसीडी और एलईडी दो तरीके के है ना मॉनिटर्स देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो एक बात ध्यान रखनी है कि जितने भी एलईडी मॉनिटर्स होंगे वो एलसीडी मॉनिटर होते हैं, ठीक है, लेकिन हर एलसीडी मॉनिटर एलईडी मॉनिटर नहीं होता ड्यू टू देयर कैरेक्टरिस्टिक्स। तो ये थोड़ा एक जंबल सेंटेंस है, डाइजेस्ट करो एक मिनट लेकर के कि जितने भी एलईडी मॉनिटर्स होते हैं वो एलसीडी मॉनिटर होते हैं, लेकिन हर एलसीडी मॉनिटर एलईडी मॉनिटर नहीं होता है, ठीक है। अब एलईडी जो होता है आपका लाइट एमिटिंग डायोड को यूज करता है और पिक्सल बनाता है आपका। पिक्सल बेसिकली क्या होता है, अगर मैं इस इमेज की बात करूं तो ये एक इमेज जो होता है ये छोटे छोटे डॉट से मिलकर के बनता है, ठीक है। तो हर डॉट का अपना एक कैरेक्टर होता है और हर डॉट को हम क्या कहते हैं, एक पिक्सल बोलते हैं। तो बहुत सारे पिक्सल्स जब मिलते हैं तो एक इमेज बनती है, ठीक है। बहुत सारे पिक्सल्स जो होते हैं छोटे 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 डॉट्स, उससे एक इमेज बनती है। अगर आप लोगों ने देखा होगा कि जब आपने कभी प्रिंट लिया होगा तो वो फट जाता है वो प्रिंट, तो वहां पर क्या होता है आपके पिक्सल्स होते हैं वो फट जाते हैं, छोटे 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 डॉट्स होते हैं वो फट जाते हैं। कोई भी बेकार क्वालिटी वाली इमेज को आप जूम करके देखते हो तो जो उसके छोटे छोटे डॉट्स पिक्सल्स होते हैं वो फट जाते हैं, तो आपकी जो इमेज होती है वो भी फट जाती है। क्यों फट जाती है? क्योंकि image is made up of multiple pixels, ठीक है। बात आ गई समझ में। तो एलईडी जो होता है वो आपका लाइट एमिटिंग डायोड, जो छोटे छोटे डायोड्स होते हैं ना उनको मिला करके एक पैनल बनाते हैं, फिर वो जो एलईडी लाइट्स हैं वो करंट की मदद से चमकती हैं और हमारे को इमेज देखने को मिलती है। मैं एलसीडी मॉनिटर्स की बात करता हूं तो इसमें आपको जो है एक ग्लास देखने को मिलता है, दो ग्लास देखने को मिलते हैं, ठीक है। एलसीडी की बात करूं मैं अगर, तो वो ग्लास में जब हम करंट पास करते हैं तो जो छोटे छोटे उसके अंदर पार्टिकल्स होते हैं वो स्ट्रेट हो जाते हैं और उससे हमारे को जो है डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर हम क्रिस्टल्स जो होते हैं छोटे छोटे करंट पास करने की वजह से वो जो है एक्टिवेट हो जाते हैं और हमारे को इमेज देखने को मिल जाती है एलसीडी डिस्प्ले के ऊपर। तो एलसीडी जो होता है वो आपके क्रिस्टल्स को यूज करता है और एलईडी जो होता है वो आपके लाइट एमिटिंग डायोड को जो है यूटिलाइज करता है। तो अगर एलसीडी मॉनिटर अगर ख़राब हो जाता है ना आपका, तो पूरा डिस्प्ले चेंज होता है आपका, ठीक है, ये बात हमेशा ध्यान रखना। तो एलईडी मॉनिटर जो होता है वो आपका हाई परफॉर्मेंस देता है एज कंपेयर टू एलसीडी, और एलईडी जो होता है वो लेस पावर कंज्यूम करता है एज कंपेयर टू सीआरटी और एलसीडी। तो सीआरटी है तो ऑब्वियसली उसमें इलेक्ट्रॉन गन्स बनाना है तो ज़्यादा पावर कंजम्पशन होगा, और एलसीडी में हमारे को इलेक्ट्रिक करंट पास करके जो है क्रिस्टल्स को एक्टिवेट करना है तो थोड़ा कम हम जो है लेस पावर कंज्यूम करेंगे, और एलईडी सबसे कम पावर कंज्यूम करता है। क्लियर है एलसीडी एलईडी? बच्चा मैं राजस्थान से हूँ, कहीं से भी हूँ, अभी तो घर से हूँ, ठीक है। बात आती है ओलेड और क्यूलेड की। बेसिकली ये होते तो एलईडी एलसीडी की टाइप्स हैं, बट ओलेड जो होता है उसमें एक ऑर्गेनिक एलईडी हम बोलते हैं, ऑर्गेनिक एलईडी बोलते हैं इसको, हम क्वांटम, क्वांटम एलईडी बोलते हैं, ठीक है। तो होता तो ये एलईडी है, लेकिन इसके अंदर क्या है, हम एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस का यूज करते हैं ओलेड के अंदर। तो जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है, जब उसमें से करंट पास किया जाता है उस ऑर्गेनिक सब्सटेंस से, तो वो ग्लो करता है, और वो ग्लो करता है तो हमें स्क्रीन पे इमेज मिलती है। तो ओलेड जो होते हैं आज बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी के आपके ना डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं। फोर के ओलेड, क्यूलेड यही सब चल रहे हैं आजकल। फोर के, एट के, ओलेड, क्यूलेड ये सब चल रहे हैं। अब ओलेड में तो अपन ने देख लिया कि यहाँ पे ऑर्गेनिक सब्सटेंस यूज हो रहा है। क्यूलेड में क्या होता है, क्वांटम डॉट का यूज होता है। किसका? क्वांटम डॉट का यूटिलाइज करते हैं हम क्यूलेड के अंदर। ओलेड के अंदर हम क्या करते हैं, ऑर्गेनिक सब्सटेंस का यूज करते हैं, ठीक है। जनरल डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। These two technologies are more advance than LCD and LED. OLED में हम एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस का यूज करते हैं जो कि ग्लो करता है when we passes the current, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये छोटा सा एक सब्सटेंस की वजह से हमारे जो आप पैनल देखते हो आजकल बहुत पतले पतले आने लग गए हैं, ठीक है, और आपको एच टू एस डिस्प्ले मिल जाता है, बहुत पतले पतले मिल जाते हैं, और लाइट वेट जो है डिस्प्ले देखने को मिलते हैं। ये किसकी वजह से मिलते हैं? इस चमत्कारी सब्सटेंस की वजह से, जो कि है आपका ऑर्गेनिक सब्सटेंस। बात आ गई, क्लियर है? ये मैं आपको थोड़ा थोड़ा सा जो है डिटेल में बता रहा हूँ, बुक में आप पढ़ोगे दो दो लाइन में निपटा रखा है, लेकिन अगर अपन को नॉलेज होगी तो अपने वर्ड्स में लिख करके आ सकते हैं, और जो मास्टर है वो चक्री खा जाएगा कि भैया इसने तो ब्रह्मांड की सारी ज्ञान जो है अपने पेपर में डाल दिया है, ठीक है। बात आती है प्रिंटर की। तो ये जो बाबू है अपना छोटा सा बाबू, ये क्या कर रहा है, ये प्रिंटर ले रहा है। ये जो है आपका प्रिंटर है। तो प्रिंटर से हम क्या करते हैं, चीज़ों को हार्ड कॉपीज के अंदर कन्वर्ट करते हैं। जो हमारा डिजिटल डेटा होता है उसको हम हार्ड कॉपीज के अंदर प्रिंट करते हैं। किसकी मदद से? प्रिंटर की मदद से। तो हमारा जैसे ही प्रिंट अच्छा आ जाता है तो इस बाबू की तरह अपन स्माइल करने लग जाते हैं और खुश हो जाते हैं, ठीक है ना। तो हम इसमें टेक्स्ट और इमेजेस दोनों प्रिंट ले सकते हैं। प्रिंटर हमारे बेसिकली दो तरीके के प्रिंटर मिल जाते हैं। एक हो जाता है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर एक हो जाता है आपका नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। तो अगर इंपैक्ट की बात करूं तो इंपैक्ट का मतलब क्या होता है, जो आपका पेपर और प्रिंटर होता है उसमें एक डायरेक्ट कांटेक्ट होता है। नॉन इंपैक्ट के अंदर पेपर और प्रिंटर का कांटेक्ट नहीं होता है। तो अगर आप लोगों ने कभी देखा होगा कि टाइपराइटर होता है, राइट, तो टाइपराइटर के अंदर जब हम टाइप करते हैं कीज को तो एक हेड होता है हर की से जुड़ा हुआ, वो हेड जाकर के पेपर पे स्ट्राइक करता है ऐसे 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 ऐसे, है ना, करता है ना, आप लोगों ने देखा होगा। तो वहां पे क्या हो रहा है, डायरेक्ट कांटेक्ट हो रहा है आपके उन हेड का जो प्रिंट करता है, जहां पर इंक लगी रहती है वो इंक जाती है पेपर पे जाके छप जाती है और इंक वापस आ जाती है, जो हेड होता है वापस आ जाता है। तो वहां पर क्या होता है, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है आपके जो प्रिंटिंग हेड है और पेपर है, ठीक है। तो ऐसे प्रिंटर्स को हम क्या कहते हैं, इंपैक्ट प्रिंटर, जहां पर हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट की बात करते हैं बिटवीन प्रिंटर एंड पेपर। और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर क्या हो गया, ऑपोजिट ऑफ इंपैक्ट प्रिंटर, यानी कि यहाँ पर कोई भी डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं होता है पेपर और प्रिंटर का। बात आ गई समझ में, ठीक है, चले आगे। बात आती है कि हमारा इंपैक्ट प्रिंटर, अगर हम इंपैक्ट प्रिंटर की बात करें तो यहाँ पर हमारे को डॉट मैट्रिक्स एक प्रिंटर मिल जाता है। डॉट मैट्रिक्स जो होता है वो आपका एक इंपैक्ट प्रिंटर है, तो इसके अंदर ऑब्वियसली जो आपका प्रिंटर है और पेपर है उसका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हो रहा होगा। तो इसके अंदर क्या होता है, आपके डॉट्स डॉट्स प्रिंट होते हैं, ठीक है, डॉट डॉट्स प्रिंट होकर के एक पूरी इमेज बन जाती है और पेपर पर प्रिंट हो जाती है। तो पैटर्न्स जो होते हैं वो कैसे बनते हैं, striking the ink soaked ribbon, जो रिबन होता है जिसपे इंक लगी रहती है वो स्ट्राइक करता है आपके पेपर पे, यानी कि हेड के द्वारा आपके पेपर पे वो स्ट्राइक करता है रिबन, और आपको जो है प्रिंटर्स की मदद से उस चीज को प्रिंट करने में हेल्प मिल जाती है। तो अब ये जो होते हैं ये लो कॉस्ट होते हैं और ये एक ही लाइन को प्रिंट करते हैं एक बार में, ठीक है। तो हमने देखा कि इंपैक्ट प्रिंटर जो होता है उसमें आता है आपका dot matrix printer. Dot matrix printer का मतलब हो गया डॉट डॉट जो है वो आपके प्रिंट करेगा, डायरेक्ट इंपैक्ट होगा आपका रिबन के अंदर जो कि इंक से डूबा हुआ होगा और वो पेपर पे जाके स्ट्राइक करेगा और हमारे को जो है प्रिंटिंग कर देगा वो डॉट्स और लाइंस की, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। डॉट मैट्रिक्स क्लियर है। तो बात आती है इंकजेट की प्रिंटर की। तो ये कॉमनली यूज्ड आज हम घरों में और ऑफिसेज में यूज कर रहे हैं। इसके अंदर क्या होता है, आपका एक कार्टेज भरा होता है। कार्ट्रेज में क्या होता है, आपकी इंक भरी रहती है कलर्स की। तो इसमें बेसिकली आपका आता है R G B yellow. R G B मतलब हो गया रेड, ग्रीन, ब्लैक और येलो, ठीक है। तो आर जी बी वाई कलर्स आपके इन कार्ट्रेजेस के अंदर भरे हुए होते हैं और ये जो कार्टेज होती है आपके पेपर के ऊपर प्रिंट कर देती है और इसको सूखने के बाद जो है हम प्रिंटर जो है हाई क्वालिटी प्रिंट जो है ले सकते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जो होता है इंक होती है, वो इंक जो है आपके पेपर के ऊपर आती है, इमेज बनती है और हम प्रिंट ले लेते हैं। क्लियर है? किस किस के पास है प्रिंटर? अंश मैं बताऊंगा कि ट्वेल्थ कब से पढ़ाऊंगा मैं, पहले बेस तो क्लियर कर दूं मैं बच्चों का, ठीक है। तो उसकी भी अनाउंसमेंट अपन जल्दी कर देंगे। जोधा यूज कर रहे हैं भैया ये वाला प्रिंटर, साक्षी भी यूज कर रही हैं। मेरे घर पे प्रिंटर नहीं, सबके घर पे प्रिंटर है क्या? मेरे को भी प्रिंटर लेना है तो यार मैं सोच रहा हूँ कैनन का प्रिंटर ले लेता हूँ, इंकजेट।
निशांत के पास भी नहीं है, शिवेश के पास है प्रिंटर, बढ़िया। पांडे जी के पास भी नहीं है, अनीता के पास भी नहीं है, ठीक है। अब बात आती है लेजर जेट प्रिंटर की, तो ये भी एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है, तो यहाँ पर डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्यों यहाँ पर हम लेजर बीम का यूज करते हैं। किसका? लेजर बीम का यूज करते हैं हम लेजर प्रिंटर के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, एक ड्रम होता है, एक ड्रम जो होता है वो आपका कनेक्टर होता है फोटो रिसेप्टर से। अब फोटो रिसेप्टर क्या होता है, ऐसी चीज होती है which is sensitive to light, ठीक है। ये फोटो रिसेप्टर जो होता है ये लाइट्स को सेंसिटिव होता है, तो ये जैसे ही सेंस करता है तो ये क्या करता है, आपके ड्रम के ऊपर एक टोनर बनाता है। तो इसमें सबसे पहले तो हुआ एक ड्रम, ड्रम ने फोटो रिसेप्टर की मदद से, फोटो रिसेप्टर की मदद से क्या बनाया, एक टोनर बनाया। अभी जो टोनर है ये प्रिंट होता है आपके पेपर के ऊपर और आपको इमेज देखने को मिल जाती है पेपर के ऊपर। तो लेजर में क्या किया है, लेजर्स का यूज करके हम ड्रम की मदद से टोनर बनाते हैं और टोनर जो होता है वो सेंसिटिव टू लाइट होता है और उस चीज़ को हम प्रिंट कर लेते हैं अपने पेपर के ऊपर। तो जब भी आप कोई प्रिंटर देखोगे तो यहाँ पर लिखा रहता है H P laser jet, H P ink jet, उससे अपन जो है देख सकते हैं कि ये जो है प्रिंटर लेजर वाला है या इंक जेट वाला है, ठीक है। तो वहां पर जो है टेक्नोलॉजी का डिफरेंस आता है। लेजर में हम लेजर यूज कर रहे हैं, ठीक है, इंकजेट में हम इंक यूज कर रहे हैं, डॉट मैट्रिक्स में हम डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करवा रहे हैं और डॉट को बना रहे हैं, ठीक है। अब ये जो टोनर है ना, इसको हम कैसे प्रिंट करते हैं, under the great amount of heat and pressure. तो यहाँ पर हीट और प्रेशर लगता है आपके प्रिंटर के अंदर और हमारे को एक फास्ट प्रिंट और हाई क्वालिटी प्रिंट देखने को मिल जाता है in case of laser printer. Clear है सबको? अब एक और आउटपुट डिवाइस आ जाती है भैया, जो इसको हम कहते हैं क्या, स्पीकर। तो मेरे पास भी एक छोटा सा स्पीकर है यहाँ पर, एलेक्सा। इससे जो है हम ऑडियो को आउटपुट में ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है सॉन्ग्स को सुन सकते हैं, आउटपुट ले सकते हैं ऑडियो डिवाइसेस का, किससे, स्पीकर से। तो यार ये हमारे भुवन बाम भैया हैं, इनके साथ अभी बहुत ही गलत हुआ, मतलब इनके पेरेंट्स और मॉम की उन्हें डेथ हो गई थी। तो I hope इनको भगवान जो है शक्ति दे उस पेन से लड़ने की, ठीक है। सब अच्छा होगा, बस हमारे को अपना हार्डवर्क करना है, ठीक है। तो जो स्पीकर होता है वो आउटपुट डिवाइस होता है, जिससे हमारे को क्या है, आउटपुट में एक ऑडियो फाइल यानी कि एक ऑडियो मिलता है, ठीक है। हर ऑडियो डिवाइस चलाने के लिए हमारे को एक साउंड कार्ड की जरूरत होती है। तो साउंड कार्ड जो होता है वो आपके कंप्यूटर में लगता है। साउंड कार्ड के बिना जो है हम साउंड प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं आउटपुट डिवाइसेस के अंदर, ठीक है। क्लियर है? तो स्पीकर जो हो गया वो आपका एक आउटपुट डिवाइस हो गया। अब ये जो है ये क्या है, एक ईयरफोन है। ये क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है या इनपुट डिवाइस है, बताओ सब। आउटपुट डिवाइस है या इनपुट डिवाइस है ये?
निशांत खाना दस मिनट बाद खाएंगे, मेरे को भी भूख लग रही है, बस सेशन कंप्लीट होने वाला है, थोड़ा सा यहाँ पर दिमाग लगा लो। ये जो है इनपुट है आउटपुट है? श्रीधर बोल रहे हैं आउटपुट है, साक्षी बोल रही है आउटपुट है, शिवेश आउटपुट, श्रेयस आउटपुट। यहां पर एक, एक ने बोला है हुसन शर्मा ने कि ये दोनों है। अब बताओ कि ये आउटपुट है इनपुट है या दोनों है। बहुत ही अच्छी बात बोली है इस बच्चे ने। देखो बच्चा, अब क्या है इसके अंदर हमारे, मैं ईयरफोन से आउटपुट तो ले रहा हूं लेकिन मैं माइक भी तो है इसके अंदर, तो जो माइक है उससे मैं इनपुट भी तो दे पा रहा हूं, तो ये एज अ इनपुट और आउटपुट दोनों चीजें यूज, यूज, यूज में आ रही हैं, राइट। बहुत अच्छी बात बोली, किसने बोली थी यार ये? ये बोली थी भाई हुसन शर्मा ने। भाई बेटा बहुत अच्छी बात है। ये आउटपुट इनपुट दोनों है क्योंकि इसमें माइक भी लगा हुआ है और आउटपुट में हमारे स्पीकर भी लगे हुए हैं, ठीक है। चलो अब बात आती है प्लॉटर्स की। तो प्लॉटर्स आपने देखा होगा कि जब मैप्स वगैरह हम जो है प्रिंट करते हैं वो हम किसकी मदद से करते हैं, प्लॉटर की मदद से करते हैं। तो इसमें हाई क्वालिटी इमेजेस और ड्राइंग्स जो है हम आउटपुट में देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ प्लॉटर ऐसा दिखता है, इसमें बड़ी-बड़ी जो है शीट्स हम प्रिंट कर सकते हैं और हाई क्वालिटी में कर सकते हैं, क्योंकि जब हम मैप्स जब हम प्रिंट करते हैं तो हमारे को हर एक कोऑर्डिनेट जो है वो पता होना चाहिए हमारे मैप का, ठीक है। तो वहाँ पर हमारे को बड़े साइज के ऊपर प्रिंट चाहिए होता है, तो हम किसका यूज़ करते हैं, प्लॉटर का इस्तेमाल करते हैं। अब ये कैड के अंदर यूज होता है। कैड क्या होता है, कंप्यूटर एडेड डिजाइन्स। तो जितने भी मैकेनिकल के बच्चे होते हैं वो इसको कैड के अंदर यूज करते हैं ताकि बड़े-बड़े मैप जो हैं वो आप प्रिंट में ले सको, ठीक है। प्लॉटर समझ में आ गई है। Books are also printed from plotter. हाँ, हो सकता है अगर उसका पेपर जो है वो बड़ा है और हम छोटे प्रिंटर से, लेकिन मेरे को लगता है कि बुक जो है वो छोटे प्रिंटर से ही प्रिंट हो सकती है, लेकिन जो बड़े-बड़े शीट चार्ट्स वगैरह होते हैं वो प्लॉटर से ही होते हैं, ठीक है। अब बात आ गई यार सेशन की, तो हमारा सेशन जो है वो कंप्लीट हो चुका है आज का। तो आज के सेशन में यार हम लोगों ने देखा कि यार आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, Secondary Memory क्या है, Secondary Memory क्या है, और हमने क्या एक चीज़ और देखी थी मेमोरी यूनिट के बारे में। तो ये चीज़ें जो हैं हमारी क्लियर हो चुकी हैं। कोई भी क्विज आपको ज्वाइन करना है तो ये जो है क्विज फ्री होता है हमारे Unacademy App के ऊपर। जाना है आपको Unacademy App के ऊपर लॉगिन करना है और वहां पर ज्वाइन क्विज करके जो है कोड डाल देना है। कोड आपको पता ही है, डिस्क्रिप्शन में कोड दे रखा है, ठीक है। आइकॉनिक और प्लस के जो बच्चे हैं वो हमारे जो ऑफर्स हैं उनको अवेल कर सकते हैं। एक्सक्लूसिव ऑफर है, बारह महीने के साथ दो महीने और तीन महीने का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल जाता है और लाइफ टाइम जो है यंग कोडर सब्सक्रिप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो हज़ार बच्चों के लिए ये अवेलेबल है। ऑफर जल्दी से खत्म हो रहा है, तो हम जो आ चुके हैं एकदम अंत में आ चुके हैं हमारे आज के सेशन में। मज़ा आया सबको? नेक्स्ट सेशन में भी कल हो सकता है क्योंकि सर सैटरडे है, तो मैं ट्राई करूंगा कि लंबा सेशन लें अपन। कल अपन बात करेंगे यार सॉफ्टवेयर्स के बारे में, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर्स, इनके बारे में, ठीक है। तो कल का जो है पूरा पूरा सॉफ्टवेयर्स के ऊपर होने वाला है। हार्डवेयर पार्ट जो है अपन ने कवर कर लिया है। बच्चा अगर आप लोगों ने सब, अ, अ, एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करी है तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और कोड जो है वो लगा लेना। तो आज कौन-कौन लोग जो है मुझे Unacademy App पे जाकर के फॉलो करने वाले हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका, जाकर के फॉलो करो। कौन-कौन करने वाला है? साक्षी, श्री, श्रीवेश सब फॉलो करने वाले हो ना? सब फॉलो करो, ठीक है। तो हमारा सेशन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। कोई भी डाउट हो तो अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। सेशन अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और कमेंट जरूर कर देना। तो हमारा जो बेल आइकन है उस पर जरूर दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो गाइज मिलते हैं अगले लेक्चर में। मेहनत करते रहो, हार्डवर्क करते रहो, घर वालों के साथ टाइम स्पेंड करो, खेलो कूदो और मजे करो। मिलते हैं कल अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लेट्स क्रैक इट।